Hello students, we are going to start economics today. Okay, हम लोग ये सब्जेक्ट पढ़ना शुरू करें ना, उसके पहले दो तीन बातें मैं तुमसे करना चाहती हूँ। ऐसा कोई बहुत इंपॉर्टेंट बातें नहीं है, बट मुझे लगता है अगर मैं शेयर करूँगी तो तुम्हारा कंफर्ट लेवल सब्जेक्ट की तरफ ज़्यादा अच्छा होगा, राइट। सो बहुत छोटी छोटी बातें। नंबर वन, सबसे पहली चीज़, जब मैं पढ़ाना, पढ़ाने का सोच रही थी economics, I mean to say when I was planning to how to teach and how to start and everything, तो आई रियलाइज that the जो मॉड्यूल तुम्हारा करिकुलम जो दिया हुआ है, you know kind of ICAI का, उसमें बहुत बीच से सब्जेक्ट शुरू होता है कहीं ना कहीं, you know kind of अगर मैं वहाँ से, यानी अगर कोई चीज़ है, अगर मैं बीच से उठा करके पढ़ाना शुरू करूँ तो शायद वो कंफर्ट और वो क्लैरिटी सब्जेक्ट की नहीं आएगी जो आइडियली बच्चों को मिलनी चाहिए। Point number one. Point number two, जब मैंने बच्चों से बात किया कि कैसे पढ़ना चाहिए, यानी कि तुम कैसा चाहते हो पढ़ना, तो बच्चों ने मुझे ये बोला कि मैम इकोनॉमिक्स में बहुत प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम ये होती है कि आपने पढ़ा दिया पूरा पोर्शन जो आपके बुक में जो था उसके हिसाब से पूरा पढ़ा दिया आपने, लेकिन मेरे कंट्रोल में नहीं आता सब्जेक्ट, यानी मुझे याद नहीं रहता। तो याद अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें याद रह जाए तो उसके लिए दो चीज़ें लगेंगी। सबसे पहली चीज़ तुमको ये लगेगी कि तुमको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सब्जेक्ट किस बारे में, यानी कोई भी कॉन्सेप्ट जब उठा के मैं तुमको पढ़ाना शुरू करूँगी, then you have to understand that उस कॉन्सेप्ट की मीनिंग क्या है, एप्लीकेशन क्या है, स्कोप क्या है, कॉन्टेक्स्ट क्या है, यानी किस वजह से मैं ये बातें तुमसे कर रही हूँ, you know kind of, वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी। नंबर टू, ऑफकोर्स कुछ चीज़ें तुमको याद करनी पड़ेगी, लेकिन बिल्कुल बिना समझे बिना जब हम याद कर लेते हैं ना, तो क्या होता है, वो चीज़ हमें याद नहीं रहती है, इसलिए समझना बहुत ज़रूरी है। ओके, और तीसरी जो चीज़ मैं तुमको बताना चाहती हूँ, शायद तुमको, तुम्हें, तुम सोच भी रहे होगे, शायद हो सकता है कि एफएम की जो फैकल्टी है वो तो प्रैक्टिकल पढ़ाते हैं तो उनको इकोनॉमिक्स पढ़ाना नहीं आएगा। ऐसा कभी भी मत सोचना, क्योंकि whatever subject which is called finance, okay, there is no subject called finance in this world. The subject is actually economics. तो जो भी इकोनॉमिक्स के फंडामेंटल्स होते हैं, इकोनॉमिक्स के जो लॉजिक्स होते हैं, जो रीजनिंग होती है, जो मॉडल्स होते हैं, वही सारा जब हम क्वांटिफाइड तरीके से किसी क्वांटिफाइड टेक्निक के साथ में यूज़ करते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ का डेटा अप्लाई करते हैं और उसको मॉडल में डालते हैं, तो वो फाइनेंस बन जाता है। लेकिन जो सब्जेक्ट मैं तुमको पढ़ा रही हूँ या मैं खुद पढ़ी इतने सालों में, फाइनेंस जिसको बोल रहे हो, वो एक्चुअली इकोनॉमिक्स था। इसलिए कभी मत सोचना कि इकोनॉमिक्स थियरी है, ऐसे सेग्रीगेट मत करना कि थियरी की फैकल्टी अलग होती है, थियरी पढ़ाना उनको ज़्यादा अच्छा आता है, और प्रैक्टिकल की फैकल्टी होती है उनको प्रैक्टिकल पढ़ाना ज़्यादा अच्छा आता है। ये पॉसिबल हो सकता है, सबकी स्किल सेट होती है टीचर की, लेकिन जो टीचर तुम्हें फाइनेंस अच्छा पढ़ाएगा उसको इकोनॉमिक्स नेचुरली ही पढ़ाना अच्छा आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो I hope you are like comfortable on that part. And ये शायद मैं खुद से जस्टिफाई कर रही थी तुम्हारे साथ में कि I can teach economics and that too very nice. Okay, so ये दो तीन बातें थी जो मैं डिस्कस करना चाहती थी। But before I start the first chapter, The first unit, if I want to share with you, there are 4 units in your subject in economics, right? और हर यूनिट में दो तीन दो तीन करके चैप्टर उन्होंने दिया हुआ है, राइट? लेकिन वो चैप्टर सारे रिलेटेड होंगे, एक ब्रॉड हेडिंग होगी और उनसे रिलेटेड तीन चार चैप्टर तुमको दिए हुए होंगे, कहीं पे दो है, कहीं पे तीन है, कहीं पे चार है, डिपेंड्स, वो मैं बात नहीं कर रही। वो जब अपन डिस्कस करेंगे, अ, उस पर्टिकुलर यूनिट को जब या उस पर्टिकुलर चैप्टर के बारे में जब बात करूँगी तब हम ये बातें करेंगे, ओके। लेकिन मैं ये चाहती हूँ ना, मैं ये चाहती हूँ कि जब तुम पढ़ना शुरू करो सब्जेक्ट तो तुमको पता चले कि तुम क्या पढ़ रहे हो, ओके, और क्यों पढ़ रहे हो, ओके। तो सबसे पहली चीज़ जो तुम पढ़ रहे हो, जो तुम्हारे करिकुलम में, अ, CA INTER में उन्होंने जो इकोनॉमिक्स दिया है वो एक्चुअली मैक्रो इकोनॉमिक्स है, ये तुमको पता होना चाहिए। तो इकोनॉमिक्स की दो ब्रांचेज हैं, एक को बोलते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स और एक को बोलते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स, राइट। तो मैं बहुत शॉर्ट में तुमको बता देती हूँ, ये कम से कम मैं 45 मिनट्स तक तुमको एक्सप्लेन करूँगी कि मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या है, हम क्या पढ़ने वाले हैं, इसके अंदर में क्या-क्या चीज़ें हम डिस्कस करते हैं, और उसके बाद मैं प्रॉपर तुमको फर्स्ट चैप्टर पे लेके जाऊँगी। तो I hope you don't mind that, okay. तो स्टोरी की तरह सुनो, एंजॉय करोगे बहुत और काफ़ी तुम्हें कंफर्टेबल हो जाएगा आगे जा करके। तो सुनना ध्यान से। तो इकोनॉमिक्स को हम दो ब्रांच में डिवाइड कर सकते हैं properly, one is called micro economics and one is called macro economics. तो what is micro economics? जब हम किसी एक पर्सन के बारे में, हम किसी एक फैक्टर के बारे में, हम किसी एक हाउस होल्ड के बारे में, किसी एक कंपनी के बारे में या किसी एक इंडस्ट्री के बारे में, यानी सिंगल यूनिट के बारे में हम डिस्कस करते हैं कि भाई, अ, हर, अ, इंडिविजुअल को, हर हाउस होल्ड को कितना एलोकेट होना चाहिए रिसोर्सेज, इन रिसोर्सेज की मार्केट में प्राइस क्या होनी चाहिए, इन ऑल that. जब हम इंडिविजुअल बेसिस पे बात करते हैं ना, तो वो पूरी जो स्ट्रीम ऑफ स्टडी होती है उसको माइक्रो इकोनॉमिक्स हम बोलते हैं, ओके। बट जब हम एग्रीगेट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे पूरे देश के इनकम के बारे में बात करते हैं, when we are talking about the complete national income, we are talking about the total consumption, not the consumption of one individual, the consumption of all the people within the com-, within the country, the total expenditure, the total investment, the total savings, okay. What is the purchasing power of money? What is inflation? How is inflation increasing? How is inflation going down? Unemployment, okay, and then balance of payment. ये जो मैंने वर्ड्स यूज़ किया ना तुम्हारे सामने में, ये मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर में बार-बार ये वर्ड्स तुम्हारे सामने में आएँगे, ये ध्यान रखना। और अगर इन वर्ड्स की प्रॉपर मीनिंग तुमको नहीं समझेगी तो तुम कभी थियरी समझ भी नहीं पाओगे तुम। इसलिए टाइम टू टाइम मैं तुमको, तुम्हें पता नहीं चलेगा, it will be very smooth flow for you. Okay, so let's come to macro economics now. So in national income, you know, kind of in macro economics kind of, uh, हम पूरा पूरी देश की क्या इनकम होगी, किसी देश की ज़्यादा है, किसी देश की कम है, यानी कि हम एक पूरी कंट्री को इनडिविजिबल यूनिट की तरह हम ट्रीट करते हैं। और वो पूरी की पूरी जो पढ़ाई होती है वो होती है मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर में। Always remember. So I have given you some notes also here. So what did I write here? The study of economics is traditionally divided into micro field and macro field. You can read on your own also guys. So maybe I know what I have written there and you can just go through that. I don't want to read this and you know kind of waste my waste your time and my time also, and unnecessary it will be very boring stuff actually. So you can see here I've just you know kind of red marked everything important. The decision maker such as single consumer or a saver or a worker, and here I've written, uh, production unit or an industry. Macroeconomics on the other hand taken as a subject of the entire nation as an indivisible unit. Okay, तो फिर मैंने एक, एक और थियरी लिखी है यहाँ पे कि याद कर लो, मैं तुमको बोल रही हूँ, जो मैक्रो इकोनॉमिक इकोनॉमिक्स पढ़ने के जो वेरिएबल्स होते हैं, यानी वो जो वर्ड्स, वो जो जार्गन्स बार बार तुम्हारे सामने आएंगे, वो याद कर लो। नेशनल इनकम, पूरे देश के इनकम, पूरे देश का कंजम्पशन, पूरे देश का इन्वेस्टमेंट, पूरे देश का सेविंग, बैलेंस ऑफ पेमेंट, दो कंट्री के बीच में बैलेंस ऑफ पेमेंट, गवर्नमेंट का फिस्कल पॉलिसी, सारी बातें बाद में आके एक्सप्लेन करूंगा, चिंता मत करो, पहले वर्ड्स को दिमाग में सेट करो। तो ये सारे वेरिएबल्स जो है that we study in macro economics. Okay, then why do we study macroeconomics? That's the most important question here. Ki why are we studying, what, why are we supposed to study macroeconomics? So macroeconomics we study because we want to know why the per capita income, per capita income का मतलब होता है when the total income of a country is divided, uh, on the basis of individuals, यानी पूरे इनकम को पूरे पॉपुलेशन से डिवाइड कर दोगे तो पर कैपिटा इनकम आ गई। ओके, यानी कि हर आदमी के हिस्से में कितना गुड्स एंड सर्विसेज आ रहा है ब्रॉडली लेमैन के टर्म्स में। ओके, तो why is per capita income of India is very low in comparison to the per capita income of a citizen residing in USA? Okay, why do we have booms and recessions? यानी कि जो हमारी इकोनॉमी होती है वो एक साइकिल्स के थ्रू जाती है, यानी कभी मार्केट, कभी not market exactly, कभी इकोनॉमी हमारी बूम पे जाती है, यानी कि हम बहुत ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम सारे जो देश के लोग हैं वो सारे एम्प्लॉयड हैं, हर तरफ प्रो-, प्रॉस्पेरिटी है, इनकम ज़्यादा है, कंजम्पशन ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है। And at times we have depression and recessions also. जब रिसेशन बहुत लंबा खिंच जाता है ना तो वो डिप्रेशन का फॉर्म लेता है, यानी कि लोगों के पास पैसे नहीं है इतने ज़्यादा खर्च करने के लिए, गुड्स एंड सर्विसेज में लोग ज़्यादा कंज्यूम नहीं करते, मेनी सच थिंग्स। तो ऑल the economies, अगर किसी भी तुम इकोनॉमी को उठाओगे ना, चाहे वो इंडिया की उठाओ चाहे तुम यूएस की उठाओ, और उसको तुम ग्राफ करोगे अगर 50 साल की इकोनॉमी ना, तो तुमको बार बार ऐसे जो वेव्स होते हैं उसमें तुमको नजर आएंगे। तो ये जो बूम्स और रिसेशंस या बूम्स और डिप्रेशंस आते हैं, ऐसा क्यों होता है?
क्यों किसी टाइम पे इन्फ्लेशन के रेट ज़्यादा होते हैं या किसी इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होते हैं। तो एक सवाल और भी यहाँ पे मैं पूछ सकती हूँ, क्या सरकार को, should the government intervene and try to bring the economic stability in a country और नॉट? तो ये सारे जो सवाल का जवाब तुमको मिलेगा वो सारे मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर में मिलेगा, depending on the model and the theory that we are pursuing guys. देखो यहाँ पे लिखा है मैंने, और ये जब सारी चीज़ें, when we try to understand all these things, that why per capita income, I'm repeating, okay, why is the per capita income of one country lower than, uh, the per capita income of another country? Why is inflation rate in a particular country more than the inflation rate in the another country? Why rupee, why rupee is always going down and why is dollar always appreciating? समझता है मैं क्या बोल रही हूँ? इसका ये मतलब हुआ कि एक डॉलर का सेवेंटी रुपीज़ है, कभी पचास रुपया होता था, आज सेवेंटी रुपीज़ हो गया। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि रुपी की वैल्यू नीचे जा रही है और डॉलर की वैल्यू ऊपर जा रही है? शायद तुम्हारे पोर्शन के अंदर में गाइस इतनी ज़्यादा डिटेलिंग तो नहीं आएगी, लेकिन तो भी मैं अपनी तरफ से I will try my level best that I am explaining you to the maximum in the shortest possible time so that you can, you don't have to put too much of effort mugging up the concepts. I hope you appreciate that. When, so when we start understanding with the help of macroeconomics, then only we can develop some policies, we can develop some models, and with the help of which we can try to bring economic stability in a country. Economic stability का मतलब क्या हुआ? और and economic growth of a country for that matter, and economic development of a country for that matter. ये सारी चीज़ें अलग-अलग है। I hope तुमको, अ, मुझे नहीं पता कितने लोगों को ये बात पता है, but economic stability, economic growth और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये सब अलग-अलग बातें हैं। शायद तुम्हें उतना डिटेल में नहीं जाने की जरूरत है, बट टाइम टू टाइम बताती जाऊंगी मैं तुम्हें। तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का मतलब हुआ कि कभी मेरे पास नौकरी है और कभी मेरे पास नहीं है। That means sometimes I have food to eat and sometimes I do not have enough food to eat. It's not good. Maybe kind of if some day I'm eating like, uh, I have 100 rupees to consume and some days I do not have any rupee to consume, not good. It is better that I have 50 rupees every day. So that is stability. When would we achieve stability? When you do not have those, you know, kind of very, uh, this booms and recession cycles are not there. And even if they are there, it is, they are not too intense for that matter. Because when the cycles are very intense, that means too much of a boom, too much of a recession, it affects the lives of the people too much. I'll tell you how does it affect. Okay. Now, economic growth का मतलब होता है कि भाई आपकी नेशनल इनकम ज़्यादा हो गई, आपने ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्री डाला, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है एंड ऑल that जो होती है वो इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई। इकोनॉमिक डेवलपमेंट पता है किसको बोलते हैं? Amartya Sen, a Nobel Prize winner, okay, economist from India.
ओके, उसने क्या बोला या उन्होंने क्या बोला that economic growth और इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत फ़र्क होता है। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब होता है कि भाई आपका देश बहुत तरक्की कर रहा है, बहुत पैसे कमा रहे हैं आप, लेकिन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मतलब होता है कि वो जो, वो जो कमाई हो रही है क्या वो सही लोगों के बीच में जा रही है या गरीबों के बीच में जा रही है, पॉवर्टी से लोग ऊपर आए क्या, इलिटरेसी घटी क्या, सिकनेस घटी क्या, तो ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गई। मैं ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करूँगी वरना तुम बोर हो जाओगे। ओके, तो ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें तो तुमको भी अब समझ में आ रहा है, you are all grown up students, you understand कि in order to, uh, make an economy developed and growth, in order to bring growth to an economy, all these variables which I was discussing, national income, savings, investment, consumption, balance of payment, uh, everything should be in control, and they can be brought in control, of course, by market forces also automatically, but to a certain extent, government needs to intervene and bring some good policies. But policies कैसे डिज़ाइन होगी जब ये वेरिएबल्स उनको समझ में नहीं आएंगे। इसलिए ये पॉलिसीज़ बनाने के लिए और इन सारे वेरिएबल्स में स्टेबिलिटी लाने के लिए ये ज़रूरी है कि सरकार इंटरवीन करे और पॉलिसीज़ बनाए। तो पॉलिसीज़ बनाने के लिए इन सारे वेरिएबल्स को क्वांटिफाई तो करना पड़ेगा, और वो हम पढ़ते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर में। I hope you got your answer. Now major macro economic issues मैंने लिखा है यहाँ पे, देखो क्या लिखा हुआ है, what determines the overall level of output and employment. Okay, how can business cycles be controlled? Business cycles means वही तुम्हारा booms and recessions. Okay, how can inflation be controlled? Understanding international interdependence. ये सारी बातें जो मैंने अभी करी तुमसे वो सारी बातें यहाँ पे लिख रखी है। ये सारे पॉइंट्स ना वर्चुअली याद कर लो अगर कर सकते हो तो, because यही सारे बातों के अराउंड पूरा का पूरा सब्जेक्ट तुम्हारा मूव करेगा। मैं बार बार इतनी बार रिपीट करूंगी और रिपीट इसलिए कर रही हूँ ताकि तुम्हें पहली जब, पहली बार जब बोलूँगी तो एक याद होगा, दूसरी बार बोलूँगी तो दो याद हो जाएंगे, and so on. I hope you got the point. Okay, now जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, जो मुझे, अ, I don't know books में, बुक में मैंने बहुत गहराई से नहीं देखा कि तुम उन्होंने प्रॉपरली दिया है कि नहीं दिया है, बट मुझे लगता है ये पढ़ाने के बाद अगर मैं सब्जेक्ट को पढ़ाना शुरू करूँ जो आईसीएआई का कर-, करिकुलम है, तो काफ़ी सारी चीज़ें, अ, मेरे लिए ईजी हो जाएंगी। देखो मैंने एक सोचा एक बात कि मैं ना ऐसा लाइन बाय लाइन जो उसमें लिखा हुआ है मैं उसको फॉलो नहीं करूँगी। वो जो उसमें दिया हुआ है, जो तुमको पढ़ना है, जो तुमको आना चाहिए और तुम्हें सम सॉल्व करना है, वो मैं पूरा करा लूँगी। और फिर टिक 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 करके मैं सारे जो टॉपिक्स हो रखे हैं मैं तुमको दिखा दूंगी, देखो उन्होंने ये लिखा हुआ है। तो ऑब्वियस सी बात है जब मैं पढ़ा चुकी रहूँगी तो तुम ईजिली उसको कैच कर लोगे। लेकिन मैं लाइन बाय लाइन ऐसा नहीं करूँगी, it will be very boring for both of us actually.
Now before I move ahead, before I move ahead, ये ध्यान देना कि मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो जन्म हुआ, you know kind of the from where did it start, from where was it taken seriously. So the time was 1929, the Great Depression of 1929. तो ये जो पढ़ाई है ना, ये जो स्टडी है मैक्रो इकोनॉमिक्स की, इसको तुम बहुत कंफर्टेबली दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। ओके, एक को बोलते हैं classical thought of macro economics और दूसरे को बोलते हैं Keynes. Keynes is a very famous economist जिन्होंने who brought, it is also known as Keynesian revolution. So classical and Keynesian school of thought in terms of macro economics, majorly तुम्हें यही पढ़ना है। कीन्स के बाद भी आया, उसको बोलते हैं neo classical and all that, वो पता नहीं तुम्हारे पोर्शन में है कि नहीं है, जब अगर होगा तो बाद में पढ़ा दूंगी। अभी फिलहाल इतना अगर कंट्रोल कर लोगे तो मेरे लिए चीज़ें बहुत ईजी हो जाएगी। अब सुनो आगे। तो 1929 में क्या हुआ कि बहुत ग्रेट डिप्रेशन बोलते हैं ना, और ये जो डिप्रेशन चला ये लगभग I think 10 12 15 years तक चला। 25% ऑफ 1929 में ये शुरू हुआ था और 1933 तक, सुनोगे ना ये चीज़ें तो बहुत मज़ा आएगा तुम्हें, 1933 तक 25% of the population of US was thrown out of the thrown out of employment, मतलब दे वर अनएम्प्लॉयड। अब तुम you can just think on the basis of your common sense that if people do not have employment, 25% of the population of an economy if unemployed, तो तुम सोच सकते हो उस देश का इनकम का क्या होगा, उस देश की कंजम्पशन का क्या होगा, उस देश का इन्वेस्टमेंट का क्या होगा। Everything would be out of place. Okay, so basically classical thought का क्या सोचना था और कीन्स का क्या सोचना था, अगर मैं तुमको ये बातें तो बता दूं ना तो तुम खुद ही आगे बढ़ जाओगे ज़िंदगी में। तो इस बात पे इकोनॉमिस्ट का काम होता है ना, इकोनॉमिस्ट का तो यही काम होता है कि अगर इकॉनमी तुम्हारी ऊपर या नीचे जो भी है, जो भी प्रॉब्लम्स है इकॉनमी की, आप उसका सोल्यूशन बताइए कि भाई ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है और अगर ये प्रॉब्लम हो रही है तो इसका क्या सोल्यूशन होगा। ओके, तो क्लासिकल थॉट क्या था, क्यों क्लासिकल थॉट उसमें फेल कर गया और क्यों कीन्स की जो स्कूल ऑफ थॉट थी वो काफ़ी सक्सेसफुल हो गई। तो तुमको पहले ध्यान देना पड़ेगा कि इसने क्या बोला और इसने क्या बोला, ओके, और कैसे इसने रेक्टिफाई किया। ओके, सुनना आप ध्यान से। तो क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट का ये बोलना था कि इकोनॉमी के अंदर में, इकोनॉमी के अंदर में कभी भी लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट हो ही नहीं सकती। मतलब वो लोग इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे कि अनएम्प्लॉयमेंट जैसी भी चीज़, जब मैं अनएम्प्लॉयमेंट बोलती हूँ ना तो ये मत सोचना कि मैं सिर्फ किसी इंसान के अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात कर रही हूँ, नहीं। जब मैं अनएम्प्लॉयमेंट की बात, ऑफ कोर्स मैं लोगों के अनएम्प्लॉयड होने के बारे में बात कर रही हूँ, मतलब लोग अनएम्प्लॉयड हैं तो वेजेस सैलरीज नहीं मिल रही हैं, घर पे बैठे हैं, खाने को नहीं है, ऐसा।
ऑफ कोर्स वैसा है, लेकिन इसका ये भी मतलब होता है एक और, that the productive capacity, the productive capacity of an economy is underutilized or it is unutilized. इसका ये भी, that is, that also means unemployment. Okay, so as per the classical school of thought, उन लोगों ने ये बोला कि किसी इकोनॉमी के अंदर में अनएम्प्लॉयमेंट या अंडर एम्प्लॉयमेंट हो ही नहीं सकता। The economy is always fully employed. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? तुम बोलोगे मैम कैसे? तो लॉजिक भी दिया उन्होंने। उन्होंने क्या बोला, ये तुमको समझता है क्या कि आ, हम, हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, ये पता है तुम्हें? मैं अज्यूम कर रही हूँ because तुमने इकोनॉमिक्स पहले भी पढ़ा हुआ है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, यानी कि जो भी बिजनेस होता है ना, जो भी बिजनेस, मान लो कि आ, दो तुम एंटिटी को ले लो, किसी इकोनॉमी के अंदर में दो एंटिटी को ले लो, एक ले लो फर्म और एक ले लो हाउस होल्ड, ठीक है ना। तो चार चीज़ें, four factors are required for production and production of goods and services for that matter. Okay, क्या क्या चाहिए होता है बताओ? लैंड चाहिए होता है, ओके, लेबर चाहिए होता है, और क्या चाहिए होता है? कैपिटल चाहिए होता है, और एंटरप्रेन्योरशिप चाहिए होती है, पता है ना। तो जो हाउस होल्ड होता है वो फर्म को क्या देता है? वो फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन देता है, लैंड देते हैं, लेबर देते हैं। तो लैंड जब देते हैं वो लोग तो फर्म उनको क्या देती है? रेंट देती है। जब ये लोग लेबर देते हैं तो फर्म उनको क्या देते हैं? वेजेस देते हैं। जब ये लोग कैपिटल देते हैं तो क्या मिलता है? तो तुमको इंटरेस्ट मिलता है। और जब एंटरप्रेन्योरशिप देते हैं, मतलब ये जो हाउस होल्ड वाले लोग हैं ये तो बिजनेस खड़ा करते हैं ना, तो उनको प्रॉफिट्स मिलती है। ओके, तो बेसिकली ये इस तरह से चलता रहता है। तो ये लोग फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन प्रोवाइड करते हैं and these people pay them rent, wages, interest on capital and profits on the entrepreneurship, right? Same factor, same uh, earning, you can call this money as earning, factor income you can call a proper word. This factor income would be used by household to buy goods and services of the firm. Correct है? यही वाले पैसे जो ये लोग कमाएंगे उसी से ये लोग जाके गुड्स एंड सर्विसेज खरीदेंगे। तो ये पूरा जो ये जो सर्कुलर फ्लो है, इसके बारे में आगे जाके बात होने वाली है डिटेल में, ये चलता रहता है, राइट। तो क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट का बोलना है कि it is not possible that एक इकोनॉमी के अंदर में अंडर एम्प्लॉयमेंट या अनएम्प्लॉयमेंट पॉसिबल भी है। उसका रीज़न क्या है कि अल्टीमेटली जो लोग हैं, अगर आप मान लो कि आपने ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किया फर्म ने, ओके, तो प्रोड्यूस करने के लिए फैक्टर्स को यूज़ किया, और वो जो फैक्टर्स हैं, जब आपने ज़्यादा प्रोड्यूस किया तो आपने ज़्यादा फैक्टर एम्प्लॉय किया, और आपने ज़्यादा फैक्टर एम्प्लॉय किया तो आपने ज़्यादा रेंट, ज़्यादा वेजेस, ज़्यादा इंटरेस्ट और ज़्यादा प्रॉफिट्स आपने शेयर किया। तो अगर आप ज़्यादा शेयर करोगे तो वो लोग तो और ज़्यादा ही खरीदेंगे ना। तो ये, ये जो प्रोसेस है एम्प्लॉयमेंट का, ये तब तक चलेगा जब तक सारे लोग एम्प्लॉय ना हो जाएं। इसलिए ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता है, because they said that supply creates it its own demand. मैंने तुमको बताया अभी सप्लाई कैसे supply creates its own demand.
These people who supply this factor services, they earn income and they are the people who are going to buy the goods and services. So it is not possible that there would be underemployment or unemployment in the economy. And they failed to answer. They failed to answer कि इकोनॉमी के अंदर में इतनी बड़ी अनएम्प्लॉयमेंट क्यों आई and why 25% of the people were thrown out of the employment and why there was so much of depression in the economy, so much of recession in the economy. Okay, तो वो लोग नहीं बता पाए। तो उस समय ये क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट को बहुत क्रिटिसाइज किया गया एंड एक, uh, you know what, uh, Keynes, Keynes ने एक नई थियोरी प्रोपाउंड करी उस समय पे और उसने अपने लॉजिक्स बताए। In fact classical school of thought ने उल-, अ, उन्होंने ये भी बोला कि बेसिकली ये जो इकोनॉमी होती है ना, फ्री मार्केट फोर्स जो होता है, फ्री मार्केट इकोनॉमी जो होती है, वो ऑटोमेटिकली ऑपरेट करती है। ओके, मैं तुमको आगे जाके दिखाऊँगी कि वो क्या बोलना चाह रहे हैं। ऑटोमेटिकली ऑपरेट करते हैं, मतलब फ्री मा-, मतलब, अ, I have read some word that's called like invisible hand. मतलब फ्री मार्केट के अंदर में एक इनविजिबल हैंड होता है जो कि अगर ये मिसमैच क्रिएट भी अगर हुआ तो वो अपने आप ही अपनी जगह पे आ जाएगा, किसी को इंटरवीन नहीं करना चाहिए। और ये जो दिक्कतें आती हैं ना इकोनॉमी में, as per the classical thought, ये दिक्कत तब आती है क्योंकि गवर्नमेंट इंटरवीन करते हैं, क्योंकि ट्रेड यूनियंस इंटरवीन करते हैं, और जो ऑटोमेटिक मूवमेंट हो रही है इकोनॉमी के अंदर में डिमांड सप्लाई के, ये लोग उसको जाकर के इंटरफेयर कर देते हैं। उन लोग का ये बोलना था। ओके, लेकिन कीन्स ने गाइस पूरी की पूरी थ्योरी को चेंज करा और उसने अपनी एक नई बात रखी। एक डीप ब्रेथ लो, उसके बाद कीन्स की थ्योरी शुरू करते हैं। So I have given here, we can divide this into three categories: major schools of, schools of thought in macroeconomics, classical school of thought, Keynes theory and new, new classical school of thought. तो मैंने जो डिस्कस किया क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट था, और अभी कीन्स की थ्योरी अपने को डिस्कस करते हैं। Take a deep breath please. Okay, so I just wanted to give you a small pause actually, because last 20 minutes say I'm just talking non-stop. Okay, so I'm sure that you have taken a deep breath and then now we are to-, uh, ready for the next, like not really, this is just introduction of like half an hour, 40 minutes में मैं ख़त्म कर दूँगी। तो just overall view दे रही थी ताकि तुम इकोनॉमिक्स में एंटर कर पाओ। एकदम से पढ़ाना शुरू करती ना तो शायद मज़ा नहीं आता। तो अभी मुद्दे पे आ जाते हैं अपन। Just uh, let's get back to the topic, the topic of discussion actually. So, uh, what I was saying was कि, uh, I was talking about the classical thought of school. Okay, so classical thought ने क्या बोला that as I told you that the economy can never move below, uh, full employment level. मतलब इकोनॉमी के अंदर में फुल एम्प्लॉयमेंट से नीचे यानी अंडर एम्प्लॉयमेंट या अनएम्प्लॉयमेंट हो ही नहीं सकता। लेकिन जो ग्रेट डिप्रेशन का 1929 में इतना बड़ा अनएम्प्लॉयमेंट और इतनी ज़्यादा, अ, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम जो था इकोनॉमी उसमें, it was really bad actually, you know. So वो क्यों आया फिर, तो ये लोग एक्सप्लेन नहीं कर पाए जैसे कि मैंने तुमको बोला। तो कीन्स ने अपनी एक थियोरी प्लेस करी और उसने एक बहुत सारी बातें बोली। उसने क्या बोला कि basically this is completely true that supply will create its own demand. मतलब फैक्टर, जो फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं टू द फर्म्स, ओके, उनको फैक्टर इनकम मिलती है as I told you, and उसी फैक्टर इनकम से वो लोग फिर गुड्स एंड सर्विसेज कंपनी का बाय करते हैं। तो जितनी ज़्यादा तुम, अ, प्रोडक्शन करोगे गुड्स एंड सर्विसेज का, उतने ज़्यादा you will employ factors, उतनी ज़्यादा फैक्टर इनकम तुम जनरेट करोगे एंड उतनी ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज ये लोग वापस बाय करेंगे। तो ultimately where is the situation wherein there would be like below full employment level आएगा ही क्यों? तुम ज़्यादा अगर प्रोड्यूस करोगे तो ज़्यादा, ज़्यादा you know kind of consume होगा, अगर तुम कम करोगे तो कम consume, and, and so on so forth. That was the logic of classical thought of school. देखो अगर दोनों नहीं समझोगे ना, और सिर्फ देखो दोनों में से कोई भी पूरी तरह से सही नहीं हो सकता है पूरी तरह से, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन किसी एक की बात सच होगी, किसी एक की बात उतनी सही नहीं होगी। और कीन्स के बाद भी जो थियरी आई, उ-, उन्होंने तो क्या किया, न्यू क्लासिकल जो हमें पढ़ना नहीं है फिलहाल के, आ-, आज बात नहीं कर रहे कम से कम, तो दोनों को मर्ज करके उन्होंने तीसरी सिचुएशन निकाली कि ना ये गलत है, ना ये गलत है, ना ये पूरी तरह से सही है, ना ये पूरी तरह से सही है, that way. बट कीन्स ने क्या बोला, वो तुम्हारा मैक्रो इकोनॉमिक्स का बेस है बेसिकली, ऐसे बोल सकते हो तुम। हाँ, तो इसने क्या बोला वो सुनो। इसने ये बोला कि बिल्कुल ये बात, this, this point is completely correct that supply will create its own demand. Ultimately people who provide factor services are the people who are going to pay for this goods and services, and they are the people who are going to consume these goods and services. But people, people, uh, जो फैक्टर इनकम मिलता है, you know kind of, मान लो कि इन्होंने सर्विसेज प्रोवाइड कर, जो फैक्टर इनकम मिला, wage, rent, interest and profits, तो ये तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं ना कि जितना पैसा मुझे मिला फैक्टर इनकम के तौर पे, I will, I will like use all that money to buy goods and services. That means, that means जो पूरा फैक्टर इनकम होगा that will not be use to consume in, in total sum basically. That means to say people do save some amount and this savings leads to, this savings leads to leakages in the income flow. Income flow कैसे बो-, किसको बोलते हैं कि मान लो कि अल्टीमेटली जो, अ, सौ रुपये का तुमने माल बनाया, ओके, सौ रुपये का जो माल बनाया, तो ये सौ रुपया को तुम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हो ना, वेज, रेंट, अ, और इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट्स। तो basically total value of the product is equal to total value of the factor incomes is equal to the total value of expenditure. तो तुम जब आगे बढ़ोगे ना, जब मैं तुमको प्रॉपर फर्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी तो तुम पढ़ोगे gross domestic product, then total product, rather simple, uh, words में बोलो, total product, total incomes and total expenditures.
At the level of equilibrium should be the same. मतलब जो तुमने माल बनाया वो तुमने बेचा, उसकी वैल्यू, जो गुड्स एंड सर्विसेज की जो वैल्यू है वो, वो वैल्यू है क्या जो तुमने खर्चा उस पर लगाया, तो टोटल इनकम जो तुमने, जो तुमने पेमेंट किया फैक्टर्स को वो, और उन्होंने जो खर्चा किया, अगर वो लोग पूरा खर्च कर देते हैं तो, तो basically total value of the total product, then, uh, total factor incomes should be equal to the total expenditures. But ये तब होगा जब ये तीनों वैल्यू बिल्कुल बराबर होगी। बट is it important कि जितना पैसा इन लोगों को फैक्टर इनकम के तौर पे मिलेगा, will they, they will they spend the whole of the money? No, they will not. They might save some amount. And अगर वो लोग सेव करेंगे तो क्या होगा, इस पूरे फ्लो के अंदर में लीकेजेस आ जाएगी। ओके, और अगर लीकेज आती है तो वो जो पैसा बच गया वो कहाँ जाएगा, जो सेविंग्स है वो कहाँ जाती है? Those savings will be going into the financial system. सुनना ध्यान से, okay. Those savings, I will repeat though when I'm teaching the appropriate chapter. These savings would be going into the finance market, like people would save in the form of FDs, people in, uh, with the banks, people would save in the form of like investment in the stock market, in the bond market and so on. तो बेसिकली ये पैसा चला जाएगा आपका फाइनेंस मार्केट के अंदर में, और इस फाइनेंस मार्केट से वापस से पैसा कौन बोरो करेगा पता है? ये फर्म्स वापस से बोरो करेंगे। क्यों बोरो करेंगे? Because इनको अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटीज़ को अगर मेंटेन करना है, अगर अपनी प्रोडक्टिव कैपेसिटीज़ को इंक्रीज करना है या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करनी है, कुछ भी करना है, तो इनको पैसे चाहिए होंगे और वो पैसे वो हम मार्केट से उठाएँगे। इसका मतलब बेसिकली ये हुआ कि अल्टीमेटली जो टोटल इनकम है, जो टोटल फैक्टर इनकम है, वो अल्टीमेटली कंज्यूम होगा। पूरी तरह से गुड्स एंड सर्विसेज में कंज्यूम, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर नहीं होगा। उसके दो पार्ट बन जाएँगे, consumption plus savings. And this consumption plus savings is what? This is your income part. Okay, and this consumption and savings, यानी what is the purpose of, I mean to say, ये जो पैसे आएँगे उसको आप किस तरह से यूज करोगे? आप कुछ पैसे कंज्यूम करोगे, कुछ पैसे सेव करोगे। ओके, और जो पैसे कंज्यूम करोगे वो बन जाएगा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, और जो पैसे आप सेव करोगे वो बन जाएगा आपका इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। ओके, लेकिन वो क्या बोल रहा है, तो क्लासिकल थॉट क्या बोलता है? क्लासिकल थॉट ने भी यही बात बोला कि नहीं, हम भी नहीं बोल रहे कि सारा पैसा वो लोग गुड्स एंड सर्विसेज, यानी कि पूरा पैसा हम कंज्यूम नहीं कर लेंगे, कुछ पैसा डेफिनेटली फैक्टर वाले जो लोग हैं, जो हाउस होल्ड है, वो सेव करेगा। ओके, तो जो पैसा सेव करेगा वो पैसा फाइनेंस मार्केट में जाएगा, फर्म्स उसको पैसा बोरो करेंगी और वो लोग उससे इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करेंगे। अल्टीमेट एक्सपेंडिचर हो रहा है उस पैसे का, कहने का मतलब है वो पैसा कहीं रुक नहीं रहा है। अगर वो रुक गया कहीं पर, यानी 100 रुपया अगर गया फ्लो के अंदर में और 5 रुपया वापस नहीं जाता है कहीं भी, तो तुम्हारी जो फ्लो है वो कॉन्ट्रैक्ट होने लग जाएगी। Are you getting the point? तो वो बात हो रही है यहाँ पे। लेकिन उनका क्या बोलना था कि पूरे जो सेविंग्स है, यानी savings will be equal to investment, यानी कि the whole of the income The whole of the income will be equal to the expenditure. Though the expenditure can be, the income can be divided into two. The, the money would be used for consumption and for saving. And equation के right hand side में तुम लिख सकते हो consumption expenditure and savings would be going for investment expenditure. ऐसा कहने का मतलब है। लेकिन कीन्स का यहाँ पे सबसे बड़ा, uh, you know kind of question mark था। उसने क्या बोला कि ये जो लोग हैं जो पैसा सेव करते हैं, जो आप बोल रहे हो कि savings will be equal to expenditure, तो ये जो लोग होते हैं जो पैसा सेव करते हैं, कौन करता है? हाउस होल्ड्स करते हैं जिन्होंने फैक्टर इनकम रिसीव किया, ओके। और जो ये लोग हैं जो लोग इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करते हैं, ये लोग सेम नहीं होते, ये लोग अलग-अलग होते हैं, पहली बात। दूसरी बात, इनके सेव करने का पर्पस और इनके इन्वेस्ट करने का पर्पस भी अलग-अलग होता है। तो बेसिकली आप जो बोल रहे हो कि आपका जो पूरा का पूरा इनकम है वो पूरा एक्सपेंडिचर बन जाएगा, वो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि consumption income will be consumption expenditure, but savings will not be 100% equal to the investment expenditure. Two reasons. Number one, people who are saving and people who are doing investment are two different categories of people. They don't know each other at all and there is no relation between them. Number two, the purpose of doing a saving and the purpose of doing an investment is again very different. And that is why the desired saving, if you're saying that desired saving and desired investment would be the same, they would not be the same. At some point of time, savings will be more than investment, and at some time, investment will be more than the savings. Let me tell you something. Savings जो होती है वो इंसान किस लिए होता है, करता है? People do savings for their old age, then people do their savings for their children, for their marriages, for their education, and so many things for that matter. People do investment, you know why? Because they want a return from the money. People will do investment only if they think that they can earn more. The marginal efficiency, the profitability is the main reason, the interest rate is the reason. अगर कोई नई technology I, that is the reason. So the purpose of saving and the purpose of investments are not same, and that is why total savings by the household and total investment by the firms would not be the same. That means to say he, he वो जो क्या बोलना चाहता है, वो ये बोलना चाहता है कि क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, and that is why there is a possibility that दोनों के intentions अलग हैं सेव करने के और इन्वेस्ट करने के, तो there is a possibility that अगर इन्वेस्टमेंट सेविंग से कम हुई तो क्या होगा, आपका जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा, वो छोटा हो जाएगा, वो स्मॉल हो जाएगा। Okay, and that is quite possible. So he says, he gave the reasons for recession and depression. He said that the market is, the market is guided by supply and demand. उसके हिसाब से मार्केट में रिसेशन तब आता है जब डिमांड में डेफिशिएंसी आ जाती है। अब तुम बोलोगे मैम डिमांड में डेफिशिएंसी क्यों आ जाएगी? डिमांड में इसलिए डेफिशिएंसी आ जाती है क्योंकि अगर मान लो कि अगर किसी, एक एग्जांपल तुमको बोल रही हूँ, अगर किसी फर्म को ये लगा कि इस इन्वेस्टमेंट के अंदर में प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है तो वो पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा। और अगर वो, या फिर तुम ऐसे भी सोच सकते हो कि उसने बहुत सारा माल बना लिया और लोगों ने पैसे ज़्यादा सेव कर लिए, तो क्या होगा, वो जो पैसे जाने चाहिए थे वापस गुड्स एंड सर्विसेज को बाय करने के लिए वो नहीं गए, तो क्या होगा, माल तुम्हारा पड़ा रह जाएगा। तुम्हारा जो रिटेलर है वो होलसेल से डिमांड नहीं करेगा, होलसेलर प्रोडक्शन, अ, हाउस से डिमांड नहीं करेगा और माल तुम्हारा पड़ा रह जाएगा। तो अगर if you have a pile up of the goods and services, तो क्या होगा, the production houses will start contracting their businesses and they will start laying off the people. वो लोगों को निकालने लग जाएंगे and that is where under employment और unemployment will start occurring. Okay, so he says that the major reason of recession and then depression is a deficiency of the demand in the market. Market में एनफ डिमांड नहीं है, कंजम्पशन के लिए भी नहीं है और इन्वेस्टमेंट के लिए भी नहीं। इन्वेस्टमेंट के लिए क्यों होगी, जब उतना ही माल नहीं तुम्हारा खप रहा है तो फिर तुम और इन्वेस्टमेंट करके क्या करोगे। Okay, so because of the deficiency in the demand, okay, there would be like, uh, consumption expenditure कम होगा, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर कम होगा, and that is why there would be recession and there would be, uh, depressions. लोगों ने ये सवाल किया, मैं वाइंड अप कर रही हूँ इसको, ओके। लोगों ने ये बोला तो इसको कैसे कम करें, तब उसने ये बात बोली, कीन्स ने ये बात बोला कि अगर इस गैप को हम फिल करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को एक्स-, अ, एक्सपेंडिचर अपने बढ़ाने पड़ेंगे गुड्स एंड सर्विसेज के, उनको इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, सो that कि वो जो गैप क्रिएट हो गया है उस गैप को वो लोग फुलफिल कर पाएँ। एंड जैसे जैसे कीन्स ने बोला, सारी गवर्नमेंट्स ने, UK, US, Germany, all the governments did, uh, the way he guided, and the government actually intervened and they increased lot of their, government भी बाय करती है ना डिफेंस के लिए, वेलफेयर के लिए, स्कूल के लिए, कितने सारी चीज़ों के लिए बाय करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, रोड्स बनाते हैं, हाईवेज बनाते हैं, डैम्स बनाते हैं। तो इंटरवीन करके आप आर्टिफिशियली मार्केट में जाओ, आप डिमांड क्रिएट करो, तो आपकी मार्केट में पिकअप आ जाएगा। And it actually worked for that matter at that point of time, at least it worked. So जो बात क्लासिकल थॉट ऑफ स्कूल ने बोला था कि गवर्नमेंट की वजह से ही एक्चुअली सारा गड़बड़ हो जाता है, तो उन्होंने बोला कि नहीं, गवर्नमेंट का टाइम टू टाइम इंटरवीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। So that is what I have written here guys. I hope कि तुमको एक आइडिया मिला कि मैक्रो इकोनॉमिक्स में बेसिकली तुमको क्या पढ़ना है। सो बेसिकली एक बात और वाइंड अप करते समय तुमको बोल रही हूँ कि जो क्लासिकल थॉट ऑफ स्कूल था वो उनके हिसाब से कभी भी इकोनॉमी कभी भी इकोनॉमी में डिमांड की कमी नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी, क्योंकि अगर मान लो, अगर मान लो कि माल पाइलअप हो जाता है कंपनीज के पास में, तो वो लोग क्या करेंगे, अपने माल को सल्टाने के लिए अपनी उसकी प्राइसेस को कम करेंगे। तो अगर प्राइसेस को कम करेंगे तो क्या होगा, वापस से लोग बाय करना शुरू कर देंगे। समझ में आ रहा है? तो उस, उन्होंने ये बोला कि जैसे ही, अ, प्राइस कम करोगे वैसे वापस डिमांड आ जाएगी। बट कीन्स ने क्या बोला कि प्राइसेस कम करना इतना आसान नहीं होता है। ओके, प्राइसेस कम करना इतना आसान नहीं होता, प्राइसेस कम नहीं होते इतनी जल्दी। ओके, रादर आउटपुट को कम कर दिया जाता है, प्रोडक्शन को कम कर दिया। अगर प्रोडक्शन कम करोगे तो क्या होगा, तुम, अ, एम्प्लॉयज़ को ले आउट, ले ऑफ कर दोगे तो तुम्हारा जो, तुम्हारी डिमांड की कमी हो जाएगी, उनके पास वेजेस कम आने लगे ना। अगर लोगों को तुम नौकरी से हटा दोगे तो जो डिमांड आनी थी उनकी वो कम हो गई। तो डेफिशिएंसी ऑफ डिमांड की वजह से रिसेशन आता है और इस गैप को सरकार को चाहिए, the government should come and, uh, bridge that gap. That was the theory all about actually. There are many things guys, but I don't think I should be getting into too much of detailing. तुम बोर हो जाओगे बहुत ज़्यादा, अगेन बार बार वर्ड यूज़ कर रही हूँ बोर तुम्हारे लिए। But, uh, this is what is all about macroeconomics and he became very popular. It is also known as Keynesian revolution. तो इसके बाद जो चैप्टर चालू हो रहा है वो हो रहा है डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम। तो अब जब मैं बात करूँगी ना तुमसे सर्कुलर फ्लो क्या होता है, uh, you know kind of G N, G D P क्या होता है एंड जी एन पी क्या होता है, तो ये सारी बातें हम करेंगे। Uh, यूनिट 1 का chapter number 1 determination of national income. ये पूरा मैंने तुमको इंट्रोडक्शन दिया, uh, सो that कि तुम थोड़ा सा जो वर्ड्स यूज हो रहे थे ना, employment, under employment and all that, उसे थोड़ी फेमिलियर तुम हो जाओ। ओके, सो मैंने क्या लिखा है, as per Keynes equilibrium level of national income and employment was determined by aggregate demand and aggregate supply, and further that due to the lack of aggregate effective demand equilibrium level of income and employment might well be established at far less than full employment level in a free market capitalist economy. उसने क्या बोला पता है तुमको, एक बात और एक्स्ट्रा बोल रही हूँ, दैट अपने आप से, जैसे क्लासिकल थॉट ने बोला कि अपने आप से ही वो लोग वापस इक्विलिब्रियम में हो जाएंगे, आ जाएगा, फ्री फोर्स जो इकोनॉमी का डिमांड सप्लाई का चलता है। इसने बोला नहीं, अपने आप से नहीं होगा, इसको आर्टिफिशियली इंप्रूव करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को इंटरवीन करना पड़ेगा। Okay, then they say, uh, he says that this causes involuntary unemployment of labor on the hand and excess productive capacity. Naturally, आपका जब माल नहीं बिक रहा है तो क्या होगा, आप लोगों को हटा देते हो तो लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं और आपकी जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है वो यूटिलाइज नहीं हो रही 100%, right? So his macroeconomic models reveal how consumption function, investment function, liquidity preference function conceived in aggregate terms interact to determine the level of national income and employment. I hope you got the point. So some words, some variables, some nomenclature that you must try to, uh, like learn. कुछ words जो तुम्हें जरूर याद होना चाहिए. Consumption expenditure, इन्वेस्टमेंट, बोलो मेरे साथ में, consumption expenditure, investment expenditure, savings, total savings, उसके बाद liquidity preference, then purchasing power of money, inflation, then deflation, then balance of payments, okay, under employment, unemployment. Okay, so these are the words जो तुम बहुत ज़्यादा, अ, यूज़ करने वाले हो आगे जा करके। तो I hope you will appreciate, just get use to them. Gross domestic product GDP, gross national product GNP, then NDP national domestic product, okay, then NNP, uh, net national product, then disposable income, then personal income. तो ये सारे वर्ड्स तुम बहुत, अ, अक्रॉस आओगे, दिमाग में बिठा लो, अगर मीनिंग समझेगी तो, तो हम अपन इजीली आगे बढ़ेंगे। I hope, uh, you could like understand the full introduction of the macroeconomics, that how it started actually. Okay, so, uh, I think we will go ahead and quickly start with the first chapter, determin-, determination of national income. तब तक वापस एक बार तुम डीप ब्रेथ ले लो, फिर हम अपने आगे बढ़ रहे हैं। Thank you. Okay, hello students, we are going to start with the first chapter of economics. So, uh, मैंने ये सोचा ना कि मैं शुरू करने के पहले जो मैंने, uh, आपको आधे घंटे का 40 मिनट्स का जो लेक्चर दिया था वो तो यूँ ही सिर्फ इंट्रो पार्ट था, ताकि मैं you know kind of, uh, अगर आप आपका जो, uh, ब्रेन है मैं एक, uh, ग्रूव में ला सकूँ, you know kind of एक मोड में ला सकूँ इकोनॉमिक्स के। तो that was like overall about macro economics and primarily we have to focus on Keynesian economics only. Okay, वो कहीं बोलेंगे नहीं इस तरह से, बट जो भी आप फॉर्मूलाज वगैरह यूज़ करोगे, जो भी आप कॉन्सेप्ट्स यूज़ करोगे, उसमें ज़्यादा करके हम लोग कीनेशियन इकोनॉमिक्स का यूज़ कर रहे हैं, ये ध्यान देना। ओके, लेकिन ऐसा स्पेसिफिकली उस चीज़ के ऊपर में कि कीनेशियन इकोनॉमिक्स क्या है and all that, I really doubt कि उस पर क्वेश्चंस आएंगे आपको, बट या अगर समझ के चलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, because ultimately that is the, that is the path that we have to take. Okay, अभी मैं क्या सोच रही थी कि पहले ना, अ, अपने ये देखते कि क्या है सिलेबस हम लोग का as per the ICAI content. Okay, सबसे पहले बता दूं 100 मार्क्स का पेपर होगा, 8th paper है, सबको पता है already. Okay, financial management and economics ऐसा नाम है पेपर का। ओके, तो you can see that one paper 3 hours 100 marks यहाँ लिखा हुआ है ना, और उसके बाद लिखा हुआ है economics for finance for 40 marks, ये भी आपको लिखा हुआ है। यानी कि जो हम पढ़ रहे हैं वो 40 मार्क्स के लिए है, यानी कि अगर किसी को 100 में 100 लाना है तो सिर्फ एफएम पढ़ने से काम नहीं चलेगा, तुमको इकोनॉमिक्स में भी अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे एंड तो ही अपने को 90 के ऊपर जा सकते हैं अपन, वरना पॉसिबल नहीं है, right. And it is easy to manage guys, it is बहुत बहुत, मैं रादर जितनी रिक्वायरमेंट है ना तुमको उससे ज़्यादा ही पढ़ाऊंगी, ज़्यादा एज इन कि I will not make you loaded with too much of like, uh, writing thing and information everything, नहीं, मैं इस तरह से तुमको पढ़ा दूंगी कि तुम्हें याद ना करना पड़े, बैठ के मगअप ना करना पड़े। ओवरऑल एक बार चीज़ समझ में आ जाएगी ना तो उसके बाद थोड़ा सा रिविजन करोगे तो काम चलेगा तुम्हारा। ओके, अब देखो यहाँ पे ये तुम्हारा पोर्शन है, यानी कि अगर ये मैं बोलूँ ये तुम्हारा एक साथ दिखाऊंगी ना तो अच्छा रहेगा। जो मैं नहीं बोल रही थी तुमको कि, अ, चार unit, there are four units, uh, in your portion of economics, and, uh, the first one is determination of national income, okay, and the second one is public finance, the third one is money market. और विद इन द यूनिट जो है, विद इन द टॉपिक, यानी कि पब, अगर डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम है तो ये दोनों जो, अ, चैप्टर्स हैं, macro economic aggregates and measurement of national income and the Keynesian theory of determination of national income, ये दोनों रिलेटेड टॉपिक्स हैं। I think you can, uh, understand on your own, मुझे इतनी समझाने की जरूरत नहीं है, शायद आप बड़े बच्चे हो सारे। तो ये गाइस इतना मुश्किल नहीं है एक्चुअली। अगर तुम मुझसे पूछोगे ना तो ज़्यादा ज़्यादा अगर थोड़ा भी अगर ज़्यादा है कॉम्प्लिकेटेड तो ये पहला वाला ही है, बाकी सेकंड थर्ड फोर्थ तो खाली थियोरी ही थियोरी पढ़नी है तुमको। तो आई विल मेक श्योर कि तुमको मैं क्लास में सारी थियोरी समझा के याद करवा दूँ, लेकिन पहले वाले के ऊपर में सम्स बनेंगे तुम्हारे काफ़ी सारे, जो भी सम्स आएंगे ना इकोनॉमिक्स में वो ज़्यादा करके ये वाले टॉपिक के आएंगे तुम्हारे, इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है, वरना सम्स नहीं कर पाओगे तुम एग्जाम के अंदर, राइट। तो देखो यहाँ पे ये पूरा दिया हुआ है तुमको, इस तरह से है, यानी सब मिला करके जो भी number of chapters, I have not counted them, but yet this is the portion. Okay, so now we are going to start the first one, determination of national income, that you understand, right. तो मैंने जो तुमको दिया ना, अ, ओवरऑल इंट्रोडक्शन दिया या बताया मैंने, can you see here the Keynesian theory, ये लिखा हुआ है ना वर्ड यहाँ पे, तो तुमको फेयर आइडिया है कि मैम क्या बोल रही है, राइट। अब इसके बाद अगर मैं चैप्टर के बाइफर्केशन में जाऊँ टोटल, तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, national determination of national income topic है, ये, ये था दिया हुआ वहाँ पे, और फिर दिया हुआ है नेशनल इनकम अकाउंटिंग। तो अगर तुम ये देखोगे ना, दोनों, दोनों देखो एक साथ में, because ultimately we are, we need to first finish chapter one. Chapter one के अंदर में यूनिट वन यूनिट टू ऐसा दिया हुआ है। तो यहाँ पे तुम देखो यहाँ टॉपिक सारे दिए हुए हैं, क्या दिया हुआ है, इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, फिर usefulness and significance of national income estimate, ये बहुत इंपॉर्टेंट थियरी क्वेश्चन बनेगा पेपर के अंदर में, right. Different concepts of national income, ये क्या होता है पता है तुम्हें, जैसे जीडीपी क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, एनडीपी क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, बताऊंगी अभी, अभी इतनी, I don't want to like start somewhere from between, पूरा ऑर्डर में बताऊंगी और बहुत अच्छे से बताऊंगी। पर्सनल इनकम क्या होता है, डिस्पोजेबल इनकम क्या होता है, ये उसके बारे में बात हो रही है। ओके, फिर मेजरमेंट, उन सबको मेजर करना, वही सम्स है तुम्हारे, उसको मेजर करने को तुमको कंप्यूट करने को बोलेंगे पेपर के अंदर। The system of regional accounts in India, this again a very much theory part, you can see कि बहुत छोटा सा है, बिकॉज 1.32 से 1.33 तक जा रहे हैं, यानी एक आध पेज के अंदर में होगा। फिर GDP and welfare, again one page only. Then limitations and challenges of national income computation 1.34, यानी और उसके बाद तुम्हारे कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए हुए हैं पेपर, अ, मॉड्यूल के अंदर में, और फिर कुछ सम्स भी दिए हुए हैं। ओके, तो आई थिंक मैं, मैं क्या चाहती हूँ पता है, मैं ये चाहती हूँ कि मैं तुम्हें इतनी अच्छे से ये पढ़ा दूँ ना कि तुम्हें बिल्कुल रेफर ही ना करना पड़े पीछे जा करके, बिल्कुल भी नहीं रेफर करना पड़े, मतलब मेरा ये मन है। ले देखते हैं क्या होता है। उसके जब सेकेंड देखोगे ना तो कीनेशियन थियोरी ऑफ, uh, डिटर्मिने the Keynesian theory of determination of national income देखोगे तो इंट्रोडक्शन दिखेगा, फिर circular flow in a simple two factor model. मैंने इसके बारे में कुछ तो discussion, I had talked something about this in my intro also, not in detail, but I told you that I will talk a lot in detail. Then basic concepts and functions, then the two sector model of national income determination, and यहाँ से शुरू हो रहा है the investment multiplier and all that. Okay, determination of equilibrium income, three sector model, determination of equilibrium income, four sector model. <clears throat> Okay, तो मैं क्या चाहती हूँ ना कि इसके बारे में देखो, ये वाला पार्ट, ये वाला part circular flow in a simple two sector model, उसके बाद determination of equilibrium income, income in a three sector model and a four sector model. Actually guys पता है इसके बारे में पहले बात होनी चाहिए। तुमको समझ रहा मैं क्या बोल रही हूँ? हमें two sector model, three sector model पहले सुन लो। टू सेक्टर मॉडल में कौन कौन होगा? फर्म, हाउस होल्ड, दो ही जन होंगे। थ्री सेक्टर मॉडल में कौन होगा? गवर्नमेंट भी आ जाएगी। और फोर सेक्टर मॉडल में क्या हो जाएगा कि तुम एक क्लोज्ड इकॉनमी से ओपन इकॉनमी बन जाओगे। तो इतना बहुत कॉम्प्लिकेटेड लेवल पे नहीं जाना है। जब ये चैप्टर आएगा ना तो भी मैं रिवाइज कराऊँगी तुमको, लेकिन मैं चाहती हूँ कि डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम की शुरुआत ही उससे होनी चाहिए। तो तुम देखना तुम्हारी जो कंट्रोल है सब्जेक्ट पे वो कितनी अच्छी हो जाएगी। ओके, तो I hope you appreciate. I am not going to follow their like, इन्होंने जो दिया है वो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होगी जो मैं कवर नहीं करूँगी, बट इनके ही ऑर्डर में कवर करूँगी ऐसा मैं प्रॉमिस नहीं करती, because मेरा एक समझने का तरीका है और मेरा एक समझाने का तरीका है। मैं चाहती हूँ कि मैं अपने तरीके से समझाऊँ ताकि चीज़ें समझ में आए। ओके, लेकिन हाँ तुमको ये बताती रहूँगी बीच बीच में कि भाई ये यहाँ पे है और मैंने यहाँ, यहाँ पे पढ़ाया है, that way. तो I hope you would be fine with that and you shouldn't be complaining on that. Okay, शुरू करें फिर। तो सबसे पहले मैं एक काम करती हूँ कि तुमको ये समझाती हूँ कि टू सेक्टर इकॉनमी किसको बोलते हैं, थ्री सेक्टर इकॉनमी किसको बोलते हैं एंड नेशनल इनकम किसको बोलते हैं। सबसे पहले तो वो बात करते हैं अपन। चलो शुरू करते हैं अपन फटाक से and we start. Okay, now guys see here, this is, ये जो बाइफर्केशन दिख रही है ना तुमको, ये वाले डिफाइन, ये तुम्हारे मॉड्यूल का ही है, मैंने ये चेंज नहीं किया because I want you to follow this basically and I will कहीं ना कहीं मैं अपने आप को इसके अंदर ही चिप इन करा लूँगी। ओके, now सुनना कि सबसे पहले नेशनल इनकम क्या होता है वो सुनो। सो your country basically, मैं I am not sticking to their material, मैं अपनी बात कर रही हूँ अभी। पहले आधे घंटे पौन घंटे मैं अपने बारे में अपने हिसाब से बात करूँगी, उसके बाद उनके, उनके टॉपिक के ऊपर आऊँगी। सो सबसे पहली चीज़ कि हमारी एक कंट्री है, right, we have we, we have a country. तो जब when a country's labour and capital, okay, national income किसको बोलते हैं, कॉन्सेप्ट डेवलप करो पहले। When the labour and the capital of a country, of a economy works on the natural resources of that particular economy, what we get is national output or national income, correct na?
तो basically what is national income, एक डेफिनेशन अभी बोलने वाली हूँ जो कि बार बार रिपीट होगी, मैं कुछ कर नहीं सकती उसके बारे में। Okay, so what is national income? National income is the monetary value, सुनना ध्यान से, याद कर लोगे तो और भी अच्छा है। National income is the monetary value of the goods and services produced, okay, within a year. क्या बोला मैंने? National income is the monetary value of the final goods and services produced within a year. इसको बोलते हैं नेशनल इनकम। इसमें मैंने बहुत सारे वर्ड्स यूज किए हैं, पता है तुम्हें, तो वो वर्ड्स को कैच करो, बोलोगे तो मैं लिखूंगी भी। ओके, तो monetary value, national income is the monetary value of all the final, बोलो साथ में, final goods and services produced within a country within a year. Okay, so दो तीन चीजें यहाँ पे, मॉनेटरी वैल्यू, मॉनेटरी वैल्यू क्या है, क्यों मॉनेटरी वैल्यू ये बताऊंगी। फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, ये फाइनल वर्ड क्यों आया वो बताऊंगी। विद इन अ ईयर ये क्यों आया। ओके, जब ये तीनों बता दूंगी तुमको चीजें समझ में आ जाएगी। सो मॉनेटरी वैल्यू इसलिए because if you want to add, if you want to add, for example, 10 meters of clothes and 10 liters of milk, can you add both of them? You cannot add. So in order to add both of them, it is important that we convert that into money terms. That means what is the monetary value of 10 meter of cloth and what is the monetary value of 10 liters of milk? Okay, so there are different measurement units for everything that we produce within the economy, that we consume within, within the economy, and that is why we need to convert them, and they are not, uh, additive. हम उनको ऐड नहीं कर सकते। आप कैसे ऐड करोगे? दो घर बनाया, सौ लीटर दूध प्रोड्यूस किया, देन, uh, हंड्रेड, हंड्रेड, uh, तुम्हारा जो हंड्रेड किलोमीटर्स का तुम्हारा रोड बनाया, आप कैसे ऐड करोगे सबको? तो इन सबको अगर ऐड करना है तो what you will have to do, जो तुम्हारा गुड्स एंड सर्विसेज है उसकी मॉनेटरी वैल्यू यानी मनी टर्म्स में जो वैल्यू की उसको आप ऐड कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ वो। Number two, final goods and services आप कंसिडर करोगे। क्यों ऐसा बोल रही हूँ मैं? इसलिए कि कई चीज़ें ऐसी होती है जो multiple times buy and sell होती है, राइट? एंड तुम्हारे कुछ चीज़ें multiple time, for example trading, पहले मैन्युफैक्चरर ने बनाया, फिर उसको होलसेलर को दिया, होलसेलर ने रिटेल को बेचा, रिटेल ने फिर वैसा करके, तो एक ही चीज़ बार बार बाय सेल हो रही है। मैं एग्जांपल दूंगी, टेंशन नहीं लेना। एक ही चीज़ बार बार बाय एंड सेल हो रही है, ओके। तो क्या हो रहा है कि अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल एक, एक तुमको एक छोटा सा बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ कि एक इकॉनमी है सपोज करो, उसके अंदर में समझो कि दो ही एक्टिविटी होती है, एक manufacturing of, uh, like cotton and एक मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्लोथ, पॉसिबल है। तो समझो कि the, uh, the cloth was, uh, The cotton was manufactured worth suppose 2000 rupees and the cloth was manufactured worth 3000 rupees, correct है? तो तुम मुझे बताओ कि नेशनल इनकम क्या होनी चाहिए? और वो, वो जो कॉटन था ना 2000 का, उसी से 3000 वाला क्लोथ बना। तो तुम्हारे हिसाब से you tell me what should be the national income, क्या होना चाहिए? नेशनल आउटपुट की वैल्यू क्या होनी चाहिए? 3000 होनी चाहिए। वाई? बिकॉज तुम 2000 कॉटन का और 3000 क्लोथ का दोनों थोड़ी ना लोगे, बिकॉज दो अल्टीमेटली उस 3000 के अंदर में वो 2000 तो है ही है। That means that cotton can be treated और regarded as intermediate consumption. So ultimately, what is, what is to be considered as national income? The value of the final goods and services in order to avoid double counting. Because there are many products and goods which are like sold and bought multiple times and they are used for intermediate consumption. So for example, if you have produced cotton worth 2000 rupees and if you, if you have used that cotton to produce cloth was worth 3000 rupees, then the national income or the value of the national output would be 3000 rupees only and not 5000. That's what I want to say. Because अगर आप ऐसा करोगे तो डबल काउंटिंग हो रही है. Okay, I think you got the point. And number 3, within a year. तो एक बात का ध्यान रखना कि जो ये, ये जो नेशनल इनकम कॉन्सेप्ट है, ये एक फ्लो कॉन्सेप्ट है। तुम बोलोगे मैम आप और डिटेलिंग करो, तो वही बता रही हूँ तुमको। एक साल के अंदर में जो चीज़ें बनेगी, ओके, वो चीज़ें ही कंसिडर होगी इसके अंदर में। फॉर एग्जाम्पल, आपका जैसे कोई घर है जो पहले का बना हुआ है, okay, buildings, then cars, then, uh, kind of flats and houses, stocks and bonds, उनकी वैल्यू कंसिडर नहीं होगी। लेकिन अगर वो बाय और सेल होता है तो उसके अंदर में जो ब्रोकरेज कमीशन वगैरह जो आएगा वो कंसिडर होगा। क्यों? क्योंकि जो घर इस साल बना होगा वो तुम्हारा कंसिडर होना चाहिए, क्योंकि वो घर अगर 10 सालों से है तो हर साल के नेशनल इनकम में वो काउंट नहीं होगा। लेकिन अगर ये वाले एसेट्स बाय सेल होते हैं तो इनको बाय सेल होने के बीच में जो इनकम जनरेट होती है like brokerage commission and all, वो कंसिडर होगी इसके अंदर में। तो जब डिटेल में जाएंगे तो मैं और ज़्यादा समझाऊंगी। तो basically what is national income? National income is the monetary value of the final goods and services produced within a year. एक बात का ध्यान देना ये, okay. Now in order to understand national income, in order to understand it properly, it is very very important that we have to understand how does your money flows. मतलब तुम्हारा जो पैसा है वो इकोनॉमी के अंदर में कैसे फ्लो करता है। एक बार वो समझ में आ गया तो नेशनल इनकम का कॉन्सेप्ट भी और समझ में आ जाएगा।
एक बात का ध्यान देना, जो मैंने इंट्रोडक्शन चालू किया है, मैंने अब तक आइसबर्ग का टिप भी टच नहीं किया है। I have not explained you anything till now. I am just trying to help you with a few words like monetary value, like final value of goods and services, then within a year and all that. You can relax on that. So I'm going to make you understand what do you understand by a two sector economy, what do you understand by a three sector economy, and what do you understand by a four sector economy. शुरू करें? Okay, so I think I'll write a few things also here. So what is, छोटी छोटी बातें, सारी बातें नहीं लिखूंगी। What is national income, ठीक है ना? So the monetary value, लिख लो अच्छा रहेगा, the monetary value of final goods and services produced within a year is called national income, right? So अभी इसके बारे में ज़्यादा डिटेलिंग नहीं कर रही because आएगा बाद में। Okay, it's called national income. तो मैंने दो तीन चीज़ों पे फोकस किया यहाँ पे, एक ये था, एक ये था, ओके, एक ये था, और ये कुछ और ही बन चुका है तो इसको हमें ठीक कर देना चाहिए। क्या हो रहा है? ओके, then एक ये था within a year. So this was important actually to understand, right? Correct. अब आगे बढ़ते हैं अपन। So I can, I can start something of this sort. Explanation on two sector economy, three sector economy. ये एनी which ways आने वाला है और तुम चिंता नहीं करना, तुम्हें जो मैं नोट्स दूंगी ना उसमें ये सारी चीज़ें रहेंगी, तो डोंट हैव टू वरी कि अगर हम नहीं लिखेंगे तो क्या होगा, डोंट वरी। अब मैं जो बोल रही हूँ सब कुछ तुमको लिख के दूंगी। Three sector economy and four sector economy. Okay, Now so if you want to understand कि नेशनल इनकम क्या होता है, नेशनल आउटपुट क्या होता है, नेशनल एक्सपेंडिचर हो, क्या होता है, एक घंटे के अंदर में सब समझ जाएगा तुमको। ओके, लेकिन वी नीड टू अंडरस्टैंड कि how goods and services are produced, who produces the goods and services, then income कैसे जनरेट होती है एंड ऑल that. तो वो अगर बहुत सिंपलिस्टिक मॉडल है तो टू सेक्टर इकॉनमी है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड अगर मॉडल यूज़ करोगे तो फोर सेक्टर इकॉनमी हो जाएगी। अगर वो समझ जाओगे तो you know kind of goods and services and पैसों का जो मूवमेंट है वो, वो एक बार क्लिक कर जाएगा ना, तो उसके बाद बाकी जो कैलकुलेशंस है, जैसे जीडीपी कैसे कैलकुलेट करना है एंड क्या लेना है क्या नहीं लेना है, जीएनपी कैसे कैलकुलेट करना है, क्या कंसिडर करना है क्या नहीं कंसिडर करना है, और अगर कोई पर्टिकुलर आइटम हम ले रहे हैं तो क्यों ले रहे हैं और नहीं ले रहे हैं तो क्यों नहीं ले रहे हैं, ये ऐसी वाली बातें हो रही है। तो शुरू शुरू में हो सकता है तुम्हें थोड़ा सा लॉस्ट फील होगा, लेकिन एक दो घंटे का लेक्चर जाने दो, I am sure you will be settled completely, you can trust me on that. Okay, तो सबसे पहले a two sector economy. So in the two sector economy, we assume that there are only two entities. One, one entity is called household, okay, and the second entity is called firm. ये दो ही एंटिटी होते हैं टू सेक्टर इकोनॉमी में, मतलब ये दो सेक्टर ही तुम्हारी इकोनॉमी में ऑपरेट करते हैं। और ये कैसे ऑपरेट करते हैं वो सुनना तुम, कि बेसिकली हाउस होल्ड जो होता है ना, वो फर्म्स को क्या देगा पता है? वो देगा फैक्टर सर्विसेज। फैक्टर सर्विसेज का मतलब क्या हुआ? वो देगा लैंड, वो देगा कैपिटल, वो देगा एंटरप्रेन्योरशिप, और you know ऐसे करके चार चीज़ें तुम्हारा देगा, land, labour, capital and entrepreneurship. Okay, याद कर लो। तो ये this household will give factor services, चार चीज़ें हैं वो याद कर लो तुम अच्छे से। Okay, so they will give you, then they will give you, uh, land, labour, capital and entrepreneurship. Okay, बदले में ये जो सर्विसेज, uh, हाउस होल्ड ने फर्म्स को ये जो सर्विसेज प्रोवाइड करी, इसके बदले में फर्म्स पेमेंट करेगा, फैक्टर पेमेंट्स करेगा। सो तुम्हारी जो फैक्टर पेमेंट्स आएगी वो यूँ आएगी। और क्या पेमेंट्स आएगी? पेमेंट्स आएगी वेजेस, लेबर के अगेंस्ट में वेजेस आएगा, then तुम्हारा रेंट आएगा प्रॉपर्टी के लिए, फिर तुम्हारा, अ, कैपिटल के लिए इंटरेस्ट आएगा, राइट, एंड एंटरप्रेन्योरशिप के लिए तुमको आएगा प्रॉफिट्स, करेक्ट है। ओके, ऑल्सो जब ये पैसे यहाँ पे जाएँगे तो ये लोग, ये लोग पैसा खर्च करेंगे, ये लोग पैसा खर्च करेंगे। ओके, तो खर्च करेंगे क्या चीज़ के लिए? Consumption expenditure.
ये जो, ये जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किया फर्म्स ने, ओके, तो अल्टीमेटली हाउस होल्ड ने क्या किया, फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड किया, इन्होंने प्रोडक्शन किया गुड्स एंड सर्विसेज का, ओके। उसके ये जो सर्विसेज प्रोवाइड करी उसके बदले में इन्होंने ये पेमेंट्स किया। अब ये पेमेंट को हाउस होल्ड क्या करेगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इसी पैसे से करेगा वो, ओके। और बदले में ये लोग क्या देंगे इसको, बदले में ये लोग देंगे इनको गुड्स एंड सर्विसेज। बात खत्म हो गई। So goods and maybe I will not be able to draw diagram everywhere possible, but then हाँ जहाँ सिंपल होगा वहाँ बना दूंगी। तो ये सबसे सिंपल तुम्हारी इकोनॉमी का ऑपरेशन हो गया। मतलब we will have to assume, देखो दो तीन चीज़ें समझो यहाँ पे, you will have to assume that ultimately कोई भी जो चीज़ मार्केट में सेल होती है, ओके, उसकी एक वैल्यू होती है। मान लो सौ रुपया उसकी वैल्यू होती है, तो अल्टीमेटली वो सौ रुपया क्या होता है, वो hundred rupees is the total of the wages paid, the rent paid, the interest paid and the profits on that, correct? That, that is, that, that hundred rupees is nothing but the total of the factor income paid to the factor services. That, that is like a common sense, right? Right? Also, वो जो हंड्रेड रुपीज़ को तुम ऐसे भी बोल सकते हो ना, that hundred rupees is nothing but the sales value of the net production done by the firms in terms of the business actually, okay? And you can also say that that hundred rupees is nothing but the total expenditure done by household on the goods and services. That means in the most simplest, simplistic model in an economy where there are only two sectors, national output यानी total value of output, यानी तुमने कितने का माल बनाया और बेचा, सौ रुपए का। टोटल फैक्टर इनकम्स कितना जनरेट हुआ, हंड्रेड रुपीज, और टोटल हाउसहोल्ड्स ने कितना गुड्स एंड सर्विसेज पे खर्चा किया, hundred rupees. And that is why the total value of the output, the total value of the income and the total value of the expenditure in an economy at any point of time would always remain the same. So total national output, total national income and total national expenditure would be the same. In this model, we assume that, we assume that Y is a, देखो मेरे को ना फाइनल में पढ़ाने की आदत है तो मैं एन बना रही थी। Total value of output is equal to C. What do you mean by that? Y stands for value of output, value of, तो वैल्यू ऑफ आउटपुट बोलो सौ रुपया, या तुम वैल्यू ऑफ फैक्टर इनकम बोलो, या तुम वैल्यू ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बोलो, बात तो अल्टीमेटली एक ही हो गई ना। So in a most simplistic model where whatever is paid to the people, household, is hundred percent spent on goods and services, वो कुछ भी रिटेन नहीं करते, जितना वो कमाते हैं उतना पूरा पैसा वो खर्च कर देते हैं। ये मॉडल का अजम्पशन है, मैंने नहीं बनाया है, okay. And C is the consumption expenditure.
Okay, so this is the two sector mod, two sector economy where there is no savings. अब मैं लिख सकती हूँ ये part, when, when there, where there is no savings and no investment, correct? Now this is two sector economy. I hope तुमको समझ में आ गया कि कैसे, कैसे तुम्हारा पैसे का फ्लो बढ़ रहा है, राइट? यानी कुछ भी कहीं भी रिटेन नहीं होता ना, ये लोग ना तो फर्म्स कुछ रिटेन करते हैं ना सेव करते हैं, ओके, सारा पैसा ये लोग बांट देते हैं और ये सारा पैसा खर्च कर देते हैं। तो national output is equal to national income is equal to national expenditure. Now अब मैं दूसरा ले रही हूँ, इसके अंदर में two sector economy, two sector economy with savings and with investment, correct है? अब वापस से ड्राइंग करेंगे अपन। अब अज्यूम करो तुम कि ये जो इन्होंने फैक्टर इनकम्स दिया ना, वेज दिया, रेंट दिया, इंटरेस्ट दिया, एंटरप्रेन्योरशिप का प्रॉफिट्स दिया, ये लोग पूरा खर्च नहीं करते। कोई भी, कोई भी इकॉनमी के अंदर में अगर मान लो कि, अ, सौ रुपये का अगर इनकम जनरेट होता तो सारा थोड़ी ना खर्च कर देते हैं हम, हम थोड़ा पैसा सेव कर लेते हैं। और सेव करने के बहुत सारे मल्टीपल रीजंस होंगे कि हम क्यों सेव करना चाहते हैं। तो जब तक कि कुछ भी पैसा सेव नहीं हो रहा था तो पूरा का पूरा जो, अ, वैल्यू ऑफ आउटपुट था वही इनकम एज्यूम कर रहे थे, वही एक्सपेंडिचर एज्यूम कर रहे थे। लेकिन तो ये तुम्हारा क्या हो गया, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम हो गया ना। This is circular flow of income. Now अगर मान लो कि इन्होंने फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करी यहाँ पे और इन्होंने wage, wages, rent, interest, profits दिया, और ये लोग अगर पूरे पैसे का कंजम्पशन नहीं करते हैं, खर्च नहीं करते, तो क्या होगा, तुम्हारा जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है, थोड़ा पैसा सेव कर लिया लोगों ने, तो सर्कुलर फ्लो जो तुम्हारा है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। यानी कि अगर सौ रुपये की पेमेंट हुआ और अस्सी रुपये का, अ, गुड्स एंड सर्विसेज उन्होंने बाय किया, तो बीस रुपये उन्होंने सेव कर लिया, तो तुम्हारा जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। ओके, तो उसके बारे में एक्सप्लेनेशन हो रही है कि कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, क्यों नहीं करेगा वो दिखा रही हूँ, देखो यहाँ पे अभी। So basically again I am taking the same diagram, household, okay, then you have firms again. तो ये लोग क्या बोलते हैं, जो पैसा ये लोग सेव करते हैं, ओके, वो कहाँ जाएगा, घर पे तो सेव करेंगे नहीं, अज्यूम करना है घर पे सेव नहीं करते हैं, कुछ कुछ अजम्पशन चलेगी यहाँ पे। तो वो पैसे क्या करते हैं, वो लोग बैंक में जाके जमा कर देते हैं, कैपिटल मार्केट में लाइक स्टॉक्स एंड बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर देते हैं, यानी फाइनेंस मार्केट में वो पैसा चला जाता है। तो यहाँ पे ले लो फाइनेंस मार्केट, ओके, वापस से वो चीज़ें रिपीट होगी तुम्हारी सारी। ओके, तो वापस ये लोग फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। अब मैं ज़्यादा डिटेलिंग इसके अंदर नहीं कर रही, तुमको समझ में आने लग गया होगा मेरे हिसाब से अभी। तो ये लोग वापस से फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, करेक्ट। तो इन लोगों को वापस से मिलता है पैसा इनके सर्विसेज का, सर्विसेज के अगेंस्ट में। तो फैक्टर इनकम बोल सकती हूँ ना मैं इसको, फैक्टर इनकम्स, राइट। और उसमें से कुछ पैसे ये लोग कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करते हैं, ओके, एंड उसके बदले में of course goods and services they can buy, and कुछ पैसा चला जाता है फाइनेंस मार्केट में सेविंग्स, एंड ये जो पैसे होते हैं ये लोग बोरो कर लेते हैं, borrowed for investment. Okay, so in this, in this in this flow of income model here Y is equal to, यानी कि द वैल्यू, द सेल्स, वो जो सौ रुपये जनरेट हुआ ना तुम्हारा, उसको, उस, वो बेसिकली उस इनकम का, उस इनकम का ऐसे बोल सकते हैं ना, सौ रुपये की जो इनकम जनरेट हुई उसका एक हिस्सा इन्होंने कंज्यूम किया और दूसरा हिस्सा उन्होंने सेव कर लिया। समझ में आई बात? अब एज पर कीन्स या as per the macro theory ये तुम्हारा वन हो गया। ओके, अब वही नेशनल आउटपुट के अंदर में वो ये जो पैसा है तुम्हारा नेशनल इनकम, उसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर किया, ओके, और वो पैसा चला गया फाइनेंस मार्केट के अंदर में, जिसको कि बोरो किया फर्म्स ने, बोरो किया फर्म्स ने, और उससे इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर उन्होंने किया। They, they they borrowed that money from the, uh, finance market to increase the capacity of their, uh, production actually. They bought machines, they bought tools and they bought everything. तो अगेन what will happen, जब ये लोग वापस से, मतलब बेसिकली कंजम्पशन का प्रोडक्शन नहीं हो करके ये जो इन्वेस्टमेंट वाला पार्ट है, यानी मशीन्स बन रही है, टूल्स बन रही है, टेक्नोलॉजी पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली वो जो पैसा है वापस से वो सर्कुलर फ्लो के अंदर चला गया, यानी कि कोई भी पैसा कहीं रिटेन्ड नहीं है। तो पूरा पैसा कंज्यूम भले नहीं किया, बट ये मार्केट के अंदर में सर्कुलर फ्लो के अंदर में कहीं ना कहीं सीप कर गया ultimately. And that is why again ये जो पैसा है जो तुमको इनकम मिली वो कंजम्पशन और सेविंग्स में तुमने डिवाइड किया, और ये जो सी प्लस आई यानी consumption expenditure and investment expenditure, तो ये हो गया second equation. So here Can I write C plus S equal to C plus I? So I can cancel this both consumption here. That means S is equal to I. That means जितना पैसा, जितना पैसा इन्होंने कंजम्पशन में खर्च नहीं किया वो पूरा पैसा इन्होंने बैंक्स में या फाइनेंस मार्केट में सेव कर दिया। ओके, फॉर डिफरेंट रीजंस, वो डिस्कस नहीं कर रहे, बट बात यहाँ पे हो रही है कि क्या वो, क्या वो तुम्हारा जो सर्कुलर फ्लो, जो सर्कल चल रहा है तुम्हारा, वो डिस्टर्ब हो रहा है कि नहीं। तो ये लोग बोलते हैं नहीं, डिस्टर्ब नहीं हो रहा है। अल्टीमेटली जो पैसा सेव होगा वो फाइनेंस मार्केट में चला जाएगा और फाइनेंस मार्केट से फर्म्स जो होंगे वो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर में इन्वेस्ट करेंगे। Basically they will buy tools, they will buy machines, they will buy buildings. And also एक बात और ध्यान देना कि जो माल उन्होंने बनाया, ओके, जो माल उन्होंने बनाया और वो माल अगर बिक गया, ओके, वो माल अगर बिक गया तो वो तुम्हारा नेशनल इनकम में, उस साल के नेशनल इनकम में चला गया। ओके, रॉ मटेरियल तुम्हारा, तुम ऐसे बोल सकते हो, या अन-, अनसोल्ड गुड्स जो कंज्यूम नहीं हुआ तो वो नेशनल इनकम में नहीं आया। यानी कि बेसिकली समझो, ऐसे समझो कि तुमने सौ रुपये का माल बनाया, ठीक है, सौ रुपये में से तुम्हारा नब्बे रुपये का माल बिक गया, अज्यूम करो, ओके, और दस रुपये का माल तुम्हारा नहीं बिका, यानी कि या तो फिनिश्ड गुड्स not sold या फिर तुम्हारा रॉ मटेरियल कुछ रह गया एंड ऑल that. सो अगर वो, अगर वो समझो, अगर वो सेल हो रहा है, रीसेल हो रहा है, समझो फॉर एग्जाम्पल कि, अ, नब्बे रुपये का माल होलसेलर ने खरीदा और उसके बाद रिटेलर ने उतना का ही खरीदा और बेच गया, तो मार्केट में कितने का माल जाके कंज्यूम हुआ, नाइन्टी का ही कंज्यूम हुआ, राइट। और हमने बोला कि इंटरमीडिएट गुड्स नेशनल इनकम में काउंट नहीं होगा, हमने बोला ना, लेकिन good, those intermediate goods which will not be sold within a year will be considered as inventory and they will be considered as a part of the investment expenditure. आई बात समझ में? यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि वो वाला तुम्हारा फिनिश्ड गुड्स या तुम्हारा रॉ मटेरियल जो बिक जाएगा, वो जो बिकने के प्रोसेस में होगा, मान लो कि, अ, प्रोडक्शन किया तो उसको होलसेलर ने खरीदा, होलसेलर से रिटेलर में गया, रिटेलर से कस्टमर तक गया, तो वो तो नेशनल इनकम का पार्ट बनेगा ही बनेगा। लेकिन क्या चार बार बनेगा? क्या नहीं, एक ही बार फाइनल गुड्स की जो वैल्यू सेल होगी वही होगी। तो जो माल नहीं बिका वो कैसे कंसिडर करेंगे? Because वो तो अल्टीमेटली इंटरमीडिएट गुड है, और मैंने ये बोला कि इंटरमीडिएट गुड्स को हमें नहीं लेना है नेशनल इनकम में। लेकिन अगर कोई इंटरमीडिएट गुड तुम्हारा उस पर्टिकुलर साल के अंदर में नहीं सेल होता है, यानी कि तुमको समझा क्या बोल रही हूँ मैं, वो इंटरमीडिएट गुड्स होते हुए भी फाइनल वैल्यू बन के रह गया, तो वो तुम्हारे नेशनल इनकम में काउंट होगा। वो सारा मैं तुमको लिस्ट बताऊंगी तुमको, तुम उसकी चिंता मत करो, खाली कॉन्सेप्ट डेवलप करो तुम। Okay, and that will be a part. So investment will represent all the investment expenditure done by firms in order to buy tools, techniques, buildings, machines and everything, and also non-sold value of the intermediate goods. I think you got the point. Okay, so in a most simplistic model, your savings will al-, always be equal to investment. Okay, and in case दिक्कत वहां पे आ जाएगी जहां पे सेविंग्स मान लो, सेविंग्स मान लो बीस रुपए की हुई समझो, ओके, एंड इन्वेस्टमेंट बीस रुपए का नहीं हुआ, तो क्या होगा? तुम्हारा जो मनी फ्लो है ये वाला वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। ओके, अगर लोगों ने अपनी सेविंग्स या तो बढ़ा दी या फिर लोगों ने इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर फर्म्स ने कम किया, तो what will happen? Your circular flow of income will contract. और ऐसा क्यों करेंगे वो लोग? आखिर में कोई भी जो, अ, फर्म होगा, why would they not do investment expenditure? वो क्यों नहीं करेंगे? Because as per Keynes, if there is a lack of demand in the economy, if there is a deficiency of demand in the economy because of various reasons, अगर पहले से ही पाइल अप होने लग गया, you know, लोगों ने खर्च करना कम कर दिया, सपोज करो फॉर एग्जाम्पल कोविड में, जैसे फॉर एग्जाम्पल लोगों के पास पैसे थे लेकिन लोगों ने खर्च करना कम कर दिया because लोगों के मन में एक इनसिक्योरिटी डेवलप हो गई कि नहीं पैसे बचाने ज़रूरी है, तो क्या हो जाएगा फिर? फिर दिक्कत हो जाएगी ना, फिर तो बेसिकली वो पैसा तुम्हारे उस फ्लो के अंदर में कभी गया ही नहीं। So if the savings are more, for example, or suppose the investment expenditure is less because of the lack of demand, because people are consuming less because of different reasons, okay, and तो क्या होगा, माल तुम्हारा पाइल अप होने लग जाएगा। जब पहले का ही माल नहीं बिका है तो why would they create new production जो कैपेसिटीज है उसको एक्सपैंड क्यों करेंगे वो लोग? तो बेसिकली क्या हो रहा है, कंजम्पशन डिमांड भी कम हो रही है और इन्वेस्टमेंट डिमांड भी कम हो रही है because of either increase in savings or less investment expenditure. In that situation, what will happen? Your money flow will start getting contracted, and that is called recession. But if investment expenditure is more than the savings, then what will happen? Your this तुम्हारा जो मनी फ्लो है वो एक्सपैंड कर जाएगा, यानी कि यूफोरिया होगा तुम्हारी इकॉनमी के अंदर में, यानी कि इतनी डिमांड है कि तुम बनाते जा रहे हो, जो सेविंग्स कर रहे हैं हाउस होल्ड उससे भी काफ़ी नहीं पड़ रहा है। ओके, तो ये सारी चीज़ें तुमको मैक्रो इकोनॉमिक थियोरी के अंदर में, यानी कि बेसिकली कीन्स की थियोरी। अब देखो तुम, अगर मैं ये चीज़ें मैं ना बताऊं तुमको, अगर चैप्टर टू में जाकर के अगर मैं बोलूँ तो मैं नेशनल इनकम कैसे पढ़ाऊँ तुमको यहाँ पे? How do I help you learn what is GDP, what is NDP, what is GNP and all that, because ultimately यही सारी बातें चल रही है वहाँ पे। Okay, so that is why I thought that I should, उससे क्या फर्क पड़ता है, तुम्हें तो पढ़ने से मतलब है, right? So basically in a normal, in a normal level of equilibrium, we assume that the savings will be equal to investment. If savings are more than investment or investment is less than savings, in that scenario, what will happen? The money flow will start getting contracted and it will lead to recession. In that scenario, as per Keynes, Keynes ये बोलता है कि भाई सरकार को बीच में आना चाहिए और सरकार को एक्सपेंडिचर बढ़ाना चाहिए सो that कि ओवरऑल डिमांड बढ़ सके। ओके, तो ये सारी बातें आएंगी और बाद में डिटेल में आएगा, पहले आगे बढ़ती हूँ। तो गाइस ये समझ गया, two sector economy, one no savings no investment, and number two with savings and with investment. अब मैं सेकंड ले रही हूँ, थ्री सेक्टर इकोनॉमी। देखो अब क्या होगा, सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है, टेंशन मत लो, इतना सारा लिखा दूंगी ना तुम्हें, पढ़ते पढ़ते ही सब कुछ आराम से आ जाएगा तुम्हारा। B, circular flow of income in a three sector economy. So till now guys, we had only two, uh, two participants in the economy. Number one, the household, and number two, the firms. Now you should also know that government is a big player in the whole economy. तो बोलोगे कैसे मैम? तो जो पैसा सौ रुपया तुमने फैक्टर इनकम के तौर पे दिया, <clears throat> उस सौ रुपये में से उन लोग को पहले टैक्स देना पड़ेगा, करेक्ट है? उसके बाद जो पैसा बचेगा वो लोग या तो कंज्यूम करेंगे, थोड़ा पैसा कंज्यूम करेंगे, या तो नहीं, थोड़ा पैसा कंज्यूम करेंगे और थोड़ा पैसा सेव कर लेंगे, करेक्ट है? और इधर एक्सपेंडिचर साइड में सरकार भी बहुत तरह के, government does a lot of expenditure actually. वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, लाइक बना रोड्स बनाना, हाईवेज बनाना, मेट्रोज बनाना, रेलवेज बनाना, then bridges banana and all that, वो खर्चा करते हैं। और प्लस गवर्नमेंट बहुत सारा एक्सपेंडिचर गुड्स एंड सर्विसेज पे भी करती है। I hope you know that. Uh, सब कुछ तो खरीदते हैं मतलब वेलफेयर के लिए, बांटने के लिए and everything. I am not getting into that. So government does both, government does consumption expenditure also and investment expenditure also. But at this point of time I am assuming that the government is doing only consumption expenditure. Complicate नहीं करें, तुम्हारे पोर्शन में इतना कॉम्प्लिकेटेड दिया हुआ नहीं है। So here I can write few lines here. Government is an important player in the economy as it collects taxes and does both consumption and investment expenditure. So basically क्या चल रहा है टॉपिक, अगर दिमाग में नहीं आ रहा है क्या चल रहा है, पैसे की मूवमेंट कैसे होती है वो चल रहा है अभी। तो पहले पैसे की मूवमेंट देखो, उसके बाद जीडीपी वगैरह कैलकुलेट करना। ओके, तो वहाँ वापस से मैं एक डायग्राम बनाती हूँ यहाँ पे। So this will be like household, Okay, then finance market, and then you have firms, correct. और एक और ले लेते हैं हम लोग गवर्नमेंट। बहुत एग्जॉस्टिव डायग्राम तो नहीं बना सकते, लेकिन हाँ कुछ कुछ like we can definitely consider. तो वापस से शुरू करती हूँ मैं। ओके, तो this will be like factor services, okay, and this will be again factor incomes, या फिर बेटर होगा कि मैं लिखूँ यहाँ पे, रुको एक मिनट, उसकी वजह है लिखने की। So wages and salaries basically, then rent, then interest and profit, या प्रॉफिट्स जो बोलना है बोलो। ये इसके बाद ये लोग क्या करते हैं, ये लोग करते हैं कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, ओके, और ये प्रोवाइड करता है, ये प्रोवाइड करता है गुड्स एंड सर्विसेज, राइट, है ना। और ये लोग सेविंग्स करते हैं यहाँ पे, और ये लोग बोरो करते हैं, करेक्ट ना। अभी गवर्नमेंट को मैंने कंसिडर नहीं किया है। ओके, now <clears throat> ये लोग दोनों, ये लोग दोनों सरकार को क्या देते हैं, ये भी देता है, ये भी देते हैं ये लोग। तो ये लोग क्या देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं। और ये लोग क्या देते हैं, कॉरपोरेट टैक्सेस देते हैं, देते हैं ना, करेक्ट है। और ये इनसे ये, ये भी खर्च करता है, क्या चीज़ में खर्च करता है पता है, ये खर्च करता है, अ, इसमें गुड्स एंड सर्विसेज में, ओके। और सरकार भी इन लोग को एम्प्लॉय करके फैक्टर वेजेस सैलरीज वगैरह देती है। So wages plus like, uh, rent plus interest plus profit. ये इतना सिंपल नहीं हो सकता, यानी सब एक दूसरे के साथ में, अ, ये लोग ना इंटरकनेक्टेड हैं बेसिकली। सरकार फिर ट्रांसफ़र पेमेंट्स भी करती है, तुमको पता होगा बहुत सारे स्कीम्स चलते हैं सरकार के, तुमको समझना मैं क्या बोल रही हूँ। सरकार ने टैक्स कलेक्ट कर लिया, मान लो सिर्फ अज्यूम करो कि सरकार, अ, हाउस होल्ड से टैक्स कलेक्ट करती है, टैक्स कलेक्ट करके क्या करती है, टैक्स कलेक्ट करके, अ, बाय करती है। जैसे मनरेगा वगैरह प्रोग्राम्स जो इंडिया में चलते हैं वो क्या है तुम्हारे, कि जितने भी तुम्हारे हाउस होल्ड्स हैं तुम्हारे बैकवर्ड एरियाज़ में, जो बिलो पॉवर्टी लाइन या वगैरह जो भी इनका इन, अगर पर कैपिटा इनकम इससे कम होगा तो इन लोग को तुमको पता है राशन कार्ड पे फ्री के चावल, फ्री के दाल, ये सारी चीज़ें मिलती है। तो ये क्या है, और बहुत सारे पेमेंट्स भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल घर बनाने के लिए बहुत सारे इनको सब्सिडीज़ वगैरह मिलती जा रही है, बहुत सारे पैसे मिल रहे हैं।
सरकार कहाँ से पैसा लाती है? सरकार के पास, सरकार तो कोई बिजनेस करती नहीं है ना, अपन कम से कम यहाँ पे तो यही अज्यूम कर रहे हैं। तो जो टैक्सेस के तौर पे ये लोग कलेक्ट करते हैं वो खर्च करते हैं, या फिर इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करते हैं, या फिर ट्रांसफ़र पेमेंट्स करते हैं। यानी कि ऐसे वाले ट्रांसफ़र पेमेंट पता है किसको बोलते हैं? ट्रांसफ़र पेमेंट्स उसको बोलते हैं, या फिर, अ, जो अनएम्प्लॉयमेंट कॉम्पनसेशन है, विडो कॉम्पनसेशन है, ये सारी चीज़ें जो करते हैं, राइट। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि ट्रांसफ़र, इससे भी इनकी इनकम जनरेट होती है। तो ऐसा सब एक दूसरे के साथ रिलेटेड है सारी चीज़ें। तो फिलहाल के लिए ना वो अपन कॉम्प्लिकेट नहीं कर रहे, सिंपल रखो, रखो बातों, बातों को। हाउस होल्ड्स है वो फर्म्स को फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करती है, बदले में वेज, रेंट, इंटरेस्ट और प्रॉफिट्स मिलता है, राइट। अब उसमें से एक हिस्सा कंज्यूम करते हैं, एक हिस्सा सेव करते हैं और एक हिस्सा टैक्स पे कर देते हैं, करेक्ट है। तो टोटल जो नेशनल आउटपुट है या टोटल नेशनल इनकम, उसके तीन पार्ट हो गए, consumption plus saving plus taxes, correct है। नाउ ये जो एक्सपेंडिचर है वो क्या होगा? Consumption expenditure, investment expenditure and government expenditure. तो ये दोनों बराबर होने चाहिए एट इक्विलिब्रियम। करके दिखाती हूँ तुमको, रुक जाओ। सो कुछ नहीं किया है, वो दो का था ना, अभी तीन का कर दिया उसमें। So Y will be equal to C plus S plus T, agree? Then Y will be equal to C plus I plus G. So if you assume for the time being that the government expenditure is equal to taxes, then what can I write here? C plus S plus taxes, that means ये जो Y है ना, ये टोटल इनकम है हाउस होल्ड्स की, राइट। टोटल इनकम में से टैक्स माइनस करोगे तो डिस-, डिस्पोजेबल इनकम आ गई। अब वो जो इनकम डिस्पोजेबल है उसको वो लोग क्या करेंगे, या तो कंज्यूम करेंगे या सेव करेंगे। क्या चीज, किस, कौन सा खर्चा होगा, या तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होगा और क्या तो वो जो सेविंग्स होगा उसका इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर हो जाएगा। सब ले दे के वापस बराबर है। तो C plus I plus G. So if you again cancel this one, what do you get guys here? What do you get? You get S minus I is equal to G minus T. इसका क्या मतलब हुआ पता है तुम्हें? इसका ये मतलब हुआ, तो बेसिकली तुमको, तुम ऐसे बोल सकते हो कि, अ, वो जो सेविंग्स है ना, हाउस होल्ड की जो सेविंग्स है वो दो लोगों के पास जा रही है, वो दो लोगों के पास जा रही है। किस किस के पास जा रही है? बैंक पे जा रही है, पूरा पैसा बैंक में जा रहा है, राइट। तो सेविंग्स माइनस इन्वेस्टमेंट, सुनना ध्यान से, सेविंग्स माइनस इन्वेस्टमेंट अगर बराबर हो गया, ओके, तो गवर्नमेंट का जो खर्चा है वो टैक्सेस से चल रहा है बराबर, वो इक्वल, इक्वल हो गया, राइट। लेकिन if savings, if S is greater than I, that means if the money with the finance market is greater, that means, और in other words you can say if the government expenditure is more than the government income, taxes is government income, <clears throat> If government expenditure is more than the government income, then what will happen? The government will borrow from the household. So basically there are two categories now, <clears throat> household and government. Okay, so if the <coughs> if the savings is greater than investment, <coughs> a part of that money would be borrowed by government to meet its expenditure. Okay, sorry. So basically what I'm trying to tell you is that कि अगर, अगर गवर्नमेंट का खर्चा, इसको पता है क्या बोलते हैं, बजटरी डेफिसिट बोलते हैं इसको, यानी कि सरकार, कोई भी आदमी हो, कोई भी एंटरप्राइज, उसको क्या चाहिए, उसकी जो इनकम होती है आप उतना ही खर्च करो। तो सरकार के कितने सारे खर्चे होते हैं, अगर वो खर्चा G is greater than their income T, तो वो क्या करेंगे, कहाँ से तो पैसा लाना पड़ेगा ना। तो basically here on the left hand side you can see savings is greater than investment. ये जो आई रिप्रेजेंट हो रहा है, पता है ये कौन सा आई है, ये है फर्म्स वाला एक्सपेंडिचर। अगर फर्म्स का एक्सपेंडिचर फुलफिल होने के बाद भी अगर एक्स्ट्रा पैसा सेविंग्स का है तो वो पैसा कौन बोरो करेगा, वो पैसा पब्लिक डेट, पता है क्या वर्ड सुना है तुमने, तो पब्लिक डेट बोलते हैं। यानी कि सरकार क्या करेगी, एंड करती है ना, इतने सारे, अ, सरकार बॉन्ड्स इशू करते हैं मार्केट में, क्यों इतने तीस-तीस साल के बॉन्ड्स इशू होते हैं, तो वो बॉन्ड से क्या करते हैं, पैसा बोरो करते हैं, क्यों, क्योंकि उनको डैम बनाना है। तो बेसिकली अगर सरकार के खर्चे उनकी इनकम से, अ, ज़्यादा हो गया तो basically there will be a public debt. Public debt का मतलब ये हुआ कि they will borrow a part of the savings of the household. इससे ज़्यादा नहीं बोल रही, I think you are completely sorted on this part. So again your circular flow is completely in balance, right. और अगर, अगर, अ, ऑब्वियसली ये पूरा फ्लो, uh, ये तुम इसको पता है, ये जो इक्वेशन है ये हमेशा बैलेंस में रहेगा, एटलीस्ट ये अज्यूम किया गया है कि if, if G is greater than T then S will be greater than I, obviously. Okay, then again the C part, the four sector economy. अब देखो यहाँ पे <coughs> सी डायग्राम नहीं बना रही मैं इसका, फोर सेक्टर इकोनॉमी। तो बेसिकली जो अब तक, अब तक we were discussing is what, is what is whatever you were discussing till now is about a closed economy, यानी कि households within India, firms within India, government of course India, right? So it was a closed economy. If you open up your economy, अगर आप अपनी इकोनॉमी को ओपन अप कर देते हो, यानी बाहर वालों को आप बाहर से बाय करते हो गुड्स एंड सर्विसेज, और बाहर वालों को अपने हाथ से तुम गुड्स एंड सर्विसेज बाय करने को देते हो, तो जो, जो तुम बेचते हो उसको एक्सपोर्ट बोलते हैं, और अगर तुम बाहर से बाय करते हो उसको इंपोर्ट बोलते हैं। तो बेसिकली अगर if you open up your economy, okay, if, if there is a international presence of your economy, then your total output, जो तुम, जो टोटल आउटपुट तुम, अ, प्रोड्यूस करते हो in an economy, वो, वो, वो सिर्फ अंदर में खर्च नहीं होगा, उसका कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेंगे तुम्हारे हाउस होल्ड, राइट, उसका इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगा और उसका गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होगा, ओके। मतलब कौन-कौन खरीदेगा, तुम ऐसे ही बोल सकते हो। वो जो टोटल आउटपुट जनरेट होगा, अब टोटल आउटपुट के अंदर ये बात का तुम ध्यान रखना कि खाली खाने और पीने की चीज़ें यानी कंजम्पशन वाली चीज़ें नहीं है, यानी कि तुम्हारा बिल्डिंग भी बनेगा, कार भी बनेगी, तुम्हारे टूल्स भी बनेंगे, सब कुछ बनेंगे, तो वो भी तक उस पर वो खरीदना भी तो, अ, एक्सपेंडिचर ही कहलाएगा ना अल्टीमेटली। तो वो जो नेशनल आउटपुट है जिसके अंदर में you will include all the consumption, uh, consumption goods and items, then services, then, uh, tools and techniques, जिसको इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर तुम बोलते हो, तो वो, वो चार पार्ट में बाइफर्केट हो जाएगा। कैसे? Basically so that total output, that total output would be now you know kind of divided among four categories. Number one, the households who will consume. Number two, the firms who will do investment expenditure. Number three, the government. As of now, we are assuming that government is doing only consumption expenditure. Okay. And fourth category. So what will happen? You will export a part of your goods and services, or maybe like, uh, some tools and techniques to the foreign countries, and you will buy a part of it from there. So you can take a net out of that. That means export minus import, net exports you can say. यानी कि टोटल जो आउटपुट होगा वो चार पार्ट में डिवाइड हो गया, यानी कि चार कैटेगरी में तुम्हारे खर्च होगा। वो तुम्हारे जो हाउस होल्ड होंगे वो खरीदेंगे, तुम्हारे जो फर्म्स होंगे वो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करेंगे, तुम्हारी जो सरकार है वो खर्चा करेगी, और एक हिस्सा तुम बाहर भी भेजोगे। तो क्या करेंगे, या तो तुम ऐसे कर सकते हो, एक्सपोर्ट्स को ऐड करो और इंपोर्ट्स को माइनस करो, करेक्ट है, या फिर नेट एक्सपोर्ट्स ले लो, एक ही बात है। तो हम नेट एक्सपोर्ट्स लेते हैं बेसिकली। तो can I write here something and then, uh, खत्म हो जाएगा ये टॉपिक तुम्हारा। So if we talk about, if we talk about, uh, an open economy, an open economy, then a part of goods and services would be exported to other countries and some goods and services would be bought by firms and households, या फिर अगर सिंपल रखना है तो तुम अज्यूम कर लो सिर्फ फर्म्स को इन्वॉल्व करो तुम कि फर्म्स अपना माल वहाँ एक्सपोर्ट करेंगे और फर्म्स ही वहाँ से इंपोर्ट करेंगे, सिंपल हो जाता है, वरना बहुत कॉम्प्लिकेटेड मॉडल बन जाता है। बट तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, मैं डायग्राम इसलिए ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। ओके, सो कहने का मतलब ये हुआ कि जो टोटल तुम्हारा एक्सपेंडिचर है, जो टोटल तुम्हारा, अ, value of goods and services जो तुमने बनाया, उसका एक हिस्सा यहाँ के हाउस होल्ड्स ने कंज्यूम कर लिया, उसका एक हिस्सा यहाँ की फर्म्स ने, अ, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर में खर्च किया, ओके, उसका एक हिस्सा सरकार ने, अ, कंज्यूम कर लिया, और उसका एक हिस्सा हमने जो सरप्लस पार्ट था वो हमने बाहर एक्सपोर्ट कर लिया। ओके, अगर एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट पॉजिटिव हुआ तो उसको बोलेंगे सरप्लस, अगर एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट नेगेटिव हुआ तो उसको बोलेंगे डेफिसिट। That doesn't matter, तुमको इतने कॉम्प्लिकेटेड सम्स नहीं आएंगे तो टेंशन मत करना, लेकिन मैं बताऊंगी फिर भी। Be bought by firms and households, क्या लिखा मैंने, and some goods and services would be bought by firms and households from foreign countries, then Y will be equal to C plus S plus T. Okay, समझा ये क्या बोल रही हूँ मैं? ये हो, एक हो गया। दूसरा, can I write C plus I plus G plus N X. N X क्या है? एन एक्स का मतलब होता है नेट एक्सपोर्ट्स। अगर मैं दोनों को इक्वेट करूँ तो क्या हो जाएगा, C plus S plus T equal to C plus I plus G plus N X. Okay, तो गाइस यहाँ पे ये जो सी है ना, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, S plus T equal to I plus G plus N X. Okay, तुम इसको भी और अरेंज करके कुछ मीनिंग्स निकाल सकते हो। कैसे, देखो यहाँ पे, so S minus I, okay, S minus I मैं इधर से लेके आई, and plus T minus G कर सकती हूँ ना इस तरह से, okay, is equal to, is equal to N X. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? इसका ये भी मतलब हुआ, चाहो तो चाहे जितने अरेंजमेंट्स कर सकते हो और चाहे जितने मीनिंग्स निकाल सकते हो। अगर तुम बोलोगे मैम इसका मीनिंग आप बताओ, तो इसका मतलब, मतलब होगा कि नेशनल सेविंग्स, यानी कि एस माइनस आई, ये जो दो पार्ट आ गया ना सेविंग्स का, इसका ये मतलब आ गया कि S minus I, S minus I का मतलब होता है that, uh, सेविंग्स, यानी कि हाउस होल्ड सेविंग्स, ओके। और टी माइनस जी का मतलब क्या हुआ? पब्लिक सेविंग्स। आ रही बात समझ में? तो यानी कि household private savings plus public savings, यानी टोटल सेविंग्स हो गई। तो ये टोटल सेविंग्स क्या काम आ रही है बाहर? अल्टीमेटली गाइस ये ध्यान देना कि अगर हम माल बाहर एक्सपोर्ट करते हैं तो बेसिकली इसका क्या मतलब हुआ कि वो जो बाहर के लोग हैं, अगर नेट एक्सपोर्ट हमारा सरप्लस है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा माल वहां बाहर जा रहा है, यानी कि a part of our output, a part of our income is borrowed by people outside. So total savings is equal to net exports basically. यानी कि जो हिस्सा आउटपुट का टोटल हमारे यहाँ बच जाता है, तुम उसको आउटपुट के टर्म्स में बोलो या तुम इनकम के टर्म्स में बोलो, that amount is used to fund the exports of the other people. वो लोग परचेज करते हैं, वो लोग परचेज करते हैं तो अल्टीमेटली हम उनको दे रहे हैं, राइट? तो वो लोग यानी कि we are funding their purchases. So a part of our output और a part of our income is being lent to other people in other countries. इसका ये मतलब हुआ। मैं ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करना चाहती because तुम बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, बट जितना सिंपल बना के समझोगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें और इसको सिंपल कर सकती हूँ। अगर अज्यूम करो कि सरकार की जो ये वाली चीज़ ना, ये बैलेंस में, यानी tax is equal to government expenditure, तो क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा। तो S minus I is equal to N X. इसका क्या मतलब हुआ कि वो सेविंग्स, टोटल जो सेविंग्स इंडिया की है, फॉर एग्जाम्पल टोटल सेविंग्स जो इंडिया की है वो इंडिया में भी यूज होने के बाद भी अगर सेविंग्स रह जाती है तो that money would be use to lend that, lend people outside, यानी बाहर के लोगों को हम पैसा लेंड करने लग जाएंगे if you have surplus savings, and that will be equal to N X, balance of payment इसको बोलते हैं। Okay, so just try to understand. ज़्यादा अगर कम समझा है थोड़ा सा, थोड़ा होल्ड कर लेना, आगे जाके समझेगा, don't worry about that. Okay, you can say like that. So हर जगह पे देखो तुमने, हमने क्या किया कि we are just trying to equate everything, there are lot of assumptions involve, इसलिए बैक ऑफ the mind में शायद बहुत सारी बातें भी तुम्हारे आ रही होगी, तो उसको थोड़ा सा शांति रखना, आगे समझेगा और बहुत अच्छा समझेगा basically. Okay, this is four sector economy guys. मैं ज़्यादा कॉम्प्ली इसमें बहुत कॉम्प्लिकेटेड लेवल पे भी जा सकते, बट ज़रूरत नहीं ना जाने की, क्यों जाएंगे अपन बिना मतलब के। और जा, अगर जाना भी है तो पहले नेशनल इनकम, जीडीपी क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, ये सारी बातें पहले हम सीखते हैं, उसके बाद आगे पढ़ेंगे। सो नेक्स्ट जो टॉपिक अपने को लेना है वो है what do you mean by national product and what do you mean by national income, and then we can start discussing GDP. National income के अंदर में क्या आता है, नेशनल प्रोडक्ट के अंदर में क्या आता है, ये सारी बातें करनी बहुत ज़रूरी है। एक बार अपनी तरफ से मैं छोटी सी बात कर देती हूँ, उसके बाद इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल पे आ जाऊंगी। Okay, so I'm writing here discussion on discussion on national income and national product. एक ही बात को बहुत बार बार रिपीट होती है। Okay, discussion on national income and national product in a simplistic two sector economy. याद करो, okay, in a simplistic two sector economy what is national income? National income is the monetary, repeat कर रही हूँ, okay, national income is the monetary value of the final goods and services produced and consumed within the economy. Okay, okay, now अगर जो ये बात ऑलरेडी मैं वैसे कर चुकी हूँ, तो ये जो ये लोग जो, अ, जो सारा फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ये लोग लेबर प्रोवाइड, अ, करते हैं, इन-, जिनके बदले में इसको वेज, इनको वेजेस मिलती है, ये लोग कैपिटल प्रोवाइड करते हैं जिसके बदले में इनको इंटरेस्ट मिलता है, ओके, लैंड देते हैं जिसके बदले में रेंट मिलता है, और एंटरप्रेन्योरशिप देते हैं जिसके बदले में प्रॉफिट्स मिलता है। तो बेसिकली यहाँ पे मैं एक ही बात तुमको बोलना चाहती हूँ, ज़्यादा बोर नहीं करूँगी, that net, uh, total value, the sales value of the net production should be equal to, वो जो फर्स्ट तुमने टू सेक्टर इकोनॉमी देखा था ना, तो वो बेसिकली क्या दिक्कत आएगी तुमको पता है आगे जा करके, तुम ये डिफ्रेंशिएट, मैं ये क्यों इतना एम्फसाइज कर रही हूँ कि तुमको ये पता नहीं चलेगा कि नेशनल प्रोडक्ट क्या है, नेशनल इनकम क्या है और नेशनल एक्सपेंडिचर क्या है। और मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि तीनों एक है, और उसी चीज़ को समझाने के लिए बार बार शायद रिपीटेशन कर रही हूँ। समझ में आ रही है मैं क्या बात बोल रही हूँ? सो बेसिकली जो सेल्स वैल्यू तुम ज-, जो जिस वैल्यू के तुम आउटपुट बनाते हो, गुड्स एंड सर्विसेज बनाते हो, that is actually equal to the uh, factor income, factor incomes paid and that is equal to the expenditure done by them. मैं ये बोलना चाह रही हूँ। ओके, तो यहाँ पे लिख सकती हूँ क्या इस तरह की कुछ रिलेशनशिप लिख सकती हूँ, value of goods and services is equal to rent, wages, interest, profits. Total value of, और तुमको पता है एक बात, मैंने क्यों इसको अलग से लिया, क्योंकि तुमको पता है तुम्हारा जो ये जो कैलकुलेशंस आएंगे तुम्हारे, जीडीपी क्या होता है, जीएनपी क्या होता है, एनडीपी क्या होता है, एनएनपी क्या होता है, डिस्पोजेबल इनकम कैलकुलेट करो, ये सारी कैलकुलेशन तुमसे पूछेंगे वो लोग। तो उसके तीन अप्रोच होते हैं, इसलिए इतना ज़्यादा एम्फोसाइज कर रही हूँ बाबा, उसके तीन अप्रोच होते हैं। तो मैंने जैसे अब तुम लोग को भी क्लियर हो चुका है ये चीज़, already all of you are completely in control that okay value of goods, सौ रुपये का माल का वैल्यू बोलो, चाहे सौ रुपये का फैक्ट्री इनकम बांटा बोलो, या सौ रुपये इन लोगों ने खर्च किया वो गुड्स एंड सर्विसेज खरीदने में वो बोलो, तो बात तो अल्टीमेटली एक ही हो गई। ओके, तो नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के, नेशनल इनकम अकाउंटिंग करने के तीन अप्रोच होते हैं। Number one, value added method, पहला वाला।
नेशनल इनकम मेथड दूसरा वाला, and expenditure method. Okay, there are three approaches to calculate national income. जब मैं नेशनल इनकम बोलती हूँ तो मैं क्या मीन करती हूँ पता है तुमको? ये जो मैंने बोला तुमको जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी वगैरह वगैरह वगैरह, तो ये सारी कैलकुलेशंस करने के तीन अप्रोच होंगे। एक तरीका क्या, वैल्यू एडेड मेथड। तुमको याद है मैंने एग्जाम्पल तुमको बोला थोड़ी देर पहले कि अगर तुमने 2000 का कॉटन बनाया है और 3000 का एक क्लॉथ बनाया है, तो क्लॉथ बनाने में वैल्यू एडेड कितने रुपए का हुआ, 1000 का हुआ ना, तो वो अप्रोच हो गया बेसिकली। ओके, सो एक अप्रोच तो वैल्यू एडेड मेथड जो पहले वाले से मैच करेगा, देन टोटल, अब वो 3000 रुपए को अगर मैं वेजेस, रेंट और, uh, इंटरेस्ट और प्रॉफिट्स में बांट दूं तो वो क्या हो गया, इनकम मेथड हो गया। और वो 3000 का अगर वो लोग कपड़ा खरीद लेते हैं, खर्चा कर देते हैं सारे लोग मिलके, तो अल्टीमेटली क्या एक्सपेंडिचर। लेकिन तरीके सबके अलग अलग होंगे, the methods that you will be using and the क्या क्या आइटम लेना है, क्या क्या आइटम नहीं लेना है, वो सारी बातों का तुम्हारे दिमाग में कंट्रोल होना चाहिए पूरा, और वो मैं बताऊंगी तुमको। इन्होंने मॉड्यूल के अंदर में बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा वो नहीं किया है, but, uh, we will definitely take it in a lot of detail guys. तो I think this is completely in control. What I wanted to say is that we are going to now start with how to compute national income. Okay, when I say national income, I mean to say GDP, GNP, NDP, NNP, disposable income, personal income. इतनी सारी चीज़ें। पहले ये क्या होती है वो डिस्कस करेंगे, फिर तीनों मेथड से भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा। Okay, so basically guys, if you want to take a break after this, you can definitely take, because we are going to start the next topic now. Okay, so now I will start from the module basically, तो थोड़ा सा इंट्रो देना पड़ेगा उनके हिसाब से, and then we can directly start how to calculate GDP and all that. Okay, चलो दो मिनट का तुम अगर चाहो तो एक डीप ब्रीथ ले लो, क्योंकि मैं वापस से शुरू करने वाली हूँ। ओके ओके, शुरू करते हैं वापस से। Uh, I am sure guys, uh, you understood whatever we discussed in the class. I have been repeating quite a lot of stuff quite a few times now, and I'm sure वो repetition, uh, करने की पीछे वजह है, और वजह यह है कि जब मैं रिपीट करूँगी बार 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 तुम्हें वर्चुअली याद हो जाएगा। तो मैंने क्या बोला कि I discussed this, this, uh, if you see, if this similarity, you know, kind of if this equation that value of all the goods and services is equal to the total, uh, factor income earned and which is equal to the value of the total expenditure done by households. Okay, so this, this will be true in a two sector economy. ठीक है ना। एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट जो आगे बढ़ने से पहले मैं तुमको बोलना चाहती हूँ, अ, वो ये है कि ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन मैंने फॉर्म किया है तुम्हारे सामने में, ये तब ट्रू होगा जब दो तीन चीज़ें नहीं रहेंगी। ओके, सुनना ध्यान से, थोड़ी एक्स्ट्रा क्या होगा ना, तुमको पता है मैं कुछ कभी कुछ बोल रही हूँ, कभी कुछ बोल रही हूँ, कभी कुछ बोल रही हूँ, और फिर लास्ट में जाके ना सबको कनेक्ट कर दूंगी। समझ में आ रही स्टोरी? कभी मेरी खुद की स्टोरी चल रही है, अभी मेरी खुद की स्टोरी चल रही है। अब ये समझाने के बाद मैं आ जाऊंगी इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल के ऊपर में, ओके, और फिर बाद में जा कर के मेरी इंस्टीट्यूट, मेरी स्टोरी और इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल दोनों कन्वर्ज कर जाएंगे, तो तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग बेटर हो जाएगी। वो लॉजिक एक्चुअली। तो मैं तुमको क्या बोलना चाहती हूँ वो सुनो। तो ये जो इक्वेशन मैंने लिखा है यहाँ पे तुम्हारे सामने जो दिख रहा है तुमको, this would be possible in a two sector economy. मतलब हम ये अज्यूम कर रहे हैं, सुनना ध्यान से, कि अगर तुमने सौ रुपया का माल बनाया, ओके, अगर तुमने सौ रुपया का माल बनाया तो हम क्या अज्यूम कर रहे हैं कि वो पूरा का पूरा सौ रुपया तुम फैक्टर इनकम के तौर पे तुम बांट देते हो, करेक्ट ना? तो तुमको एक बात, सबसे पहली चीज़ ये ध्यान देनी है कि अगर, अगर, कॉरपोरेट्स को, सरकार को इनडायरेक्ट टैक्सेस अगर देना पड़ता है, तो अगर वैल्यू उस सामान की, if the, if the value of that goods, if that, if the value of that goods और service is rupees hundred, that means maybe rupees ten is indirect tax. Rupees 10 is, if rupees 10 is suppose indirect tax or rupees 5 is suppose indirect tax, then what happens? The factor income that will be distributed to the households or to the factor providers, factor services providers would not be 100 rupees, it will be 95. Okay, and point number 1. Number 2, it will also happen that कि ये जो तुम्हारे फर्म्स होते हैं ना, ये इमेजिन करो एक P and L statement. तो P and L statement में सपोज करो कि सेल्स सबसे ऊपर तुमको दिख रहा है सौ रुपए का, राइट? तो उसमें वेजेस है, रेंट है, इंटरेस्ट है, सैलरीज है, सब कुछ आता है ना उसके अंदर में, सारे जो हम बोर्ड बात कर रहे हैं एक्चुअली, तो वो डिस्ट्रीब्यूट होता चला जाता है। इसमें से एक आइटम, एक आइटम जो फर्म्स खुद रिटेन कर लेती है और वो फैक्टर इनकम के तौर पे बाहर नहीं जाएगा, वो है डेप्रीसिएशन। समझ आ रही है बात मैं क्या बोल रही हूँ? Depreciation is basically, uh, that part of the, uh, value of the kind of consumption of fixed capital basically. समझ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? सो वो वाला पार्ट फैक्टर इनकम के तौर पे नहीं जाएगा। पी एंड एल को इमेजिन करो, sales minus what, raw material का जो कॉस्ट होता है वो सारा, वो सब, uh, then wages and rent, then salaries and interest, and यही तो आता है तुम्हारा सारा, राइट? तो बेसिकली एक आइटम जो उसके अंदर में आ गया, दो आइटम रादर अब आ गए, एक आ गया तुम्हारा सेल्स वैल्यू में टैक्स ऐड हो रहा है, वो वाला पार्ट फैक्टर इनकम के तौर पे बाहर नहीं जा रहा है। एंड नंबर टू, वो जो depreciation which is nothing but the value of the consumption of the fixed capital retained by the firms and not distributed to the outside people will also be retained. यानी कि इमेजिन कर लो कि उस सौ रुपये में से पाँच रुपया समझो टैक्स का या पाँच रुपया समझो डेप्रीसिएशन का, वो नहीं जा रहा है। केस थ्री, तीसरी बात, कई कंपनीज को सब्सिडीज़ रिसीव होती है, समझ में आ रही है बात? कई कंपनीज को सब्सिडीज़ रिसीव होती है। बहुत सारे ऐसे, अ, बिजनेसेस हैं जहाँ पे सरकार बोलती है भाई आप करो ये बिजनेस, आपको हम सब्सिडी देंगे, समझ में आ रही है? तो बेसिकली उस केस में क्या होता है कि तुम्हारा जो माल है वो माल मार्केट में बिकेगा नब्बे रुपए में, ओके, बट फैक्टर इनकम सौ के डिस्ट्रीब्यूट होगी, तुम कम, तुम कम क्यों लोगे ना? तो बेसिकली क्या हो गया कि सौ रुपए की चीज़ मार्केट में नब्बे रुपए में बिक रही है, लेकिन फैक्टर इनकम, फैक्टर इनकम सौ रुपए का डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो बेसिकली कैसे करते हैं कि ये जो तीनों चीज़ें हैं जिसकी वजह से वो जो सौ रुपए है, कहने का मतलब क्या हुआ पता है तुम्हें? ओवरऑल अगर तुम मुझसे पूछोगे तो मैम क्या हुआ, तो मैं तुमको ये बोलूँगी ये तीन चीज़ों की वजह से क्या क्या, depreciation, indirect taxes and subsidies, इन तीनों की वजह से ये तीनों जो इक्वेशन के कंपोनेंट हैं, ये, ये और ये, what this one, let me, let me like help you with this, ये, ये और ये तीनों इक्वल नहीं होंगे। So if these three things are not present, if these three things, what, depreciation, indirect taxes and subsidies, अगर ये तीनों चीजें प्रेजेंट नहीं होंगी, then value of the national output और goods and services, value of the national income, that means wages, interest, profits and rent, and value of the total expenditure would be same, 100, 100, 100. एक लिख देती हूँ, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। Okay, so in the absence of depreciation, now guys slowly अब हम थोड़ा सा ना स्ट्रीमलाइन होते जा रहे हैं। और एक बात का ध्यान देना कि ये जो मेथड हम नेशनल इनकम अकाउंटिंग, ये जो the methods that we use for national income accounting we use on an international level has been suggested by UN, United Nations. हम अपनी इच्छा से नहीं करते वो। Okay, तो while, uh, once I finish this, I'll show you the names of the two people who have no, won Nobel Prize also for that. So you cannot do things on your own. You'll have to follow the rules and the conventions and the techniques provided by, uh, United Nations that how a particular country should, uh, kind of compute their or quantify their national income or GDP or GNP or whatever like that. ये कोई ऐसा नहीं है कि हर कंट्री का अपने मन के हिसाब से चल रहा है, नहीं, ये एक स्टैंडर्ड मेथड है। जैसे कैसे होता है ना, तुम्हारा इंडियन का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है, then Ind AS होता है, then I F R S होता है। तो एक रूल फॉलो, रूल बुक फॉलो होती है, कुछ भी नहीं कर सकते तुम, राइट। तो जो लोग इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जब हम फॉलो करते थे तो अकॉर्डिंगली हम चीज़ों को उस तरह से एडजस्ट करते थे। जब हम इंड एस करते हैं तो अकॉर्डिंगली जाते हैं, तो कोई अच्छे या ख़राब वाली बात नहीं हो रही है। जो उस, उस पर्टिकुलर, अ, मेथड में जो फंडामेंटली रूल्स है वो हमको फॉलो करना पड़ता है। तो बेसिकली अब मैं ब्रॉडर लेवल ऑफ एक्सप्लेनेशन से, अ, चेंज करके एक स्ट्रीमलाइनिंग मेथड में जा रही हूँ। So in the absence of depreciation, indirect taxes and subsidies, value of output will be equal to value of national income will be equal to value of national expenditure. Okay, I think you are sorted on this. इससे ज़्यादा मैं नहीं बोल रही, अब आगे और सम्स में वगैरह में जाएंगे, पहले जीडीपी वगैरह डिस्कस करेंगे। Okay, so I think you are sorted on this. I am moving on to your ICAI content that मैंने रेडी करके रखा हुआ है। देखो अब यहाँ पे लुक एट this, इसमें क्या लिखा हुआ है ये तुमको थियोरी में भी आएगा। सो डिफाइन नेशनल इनकम, उसके बाद लिखा हुआ है explain the usefulness, this is very important, I feel this is very important, God. Okay, explain the usefulness and significance of national income estimates, मतलब क्या काम आएगा अगर हम कोई कंट्री कैलकुलेट करती है तो क्या काम आएगा basically. Differentiate among the various concepts of national income, third, ये बात हो रही है जीडीपी, जीएनपी एंड ऑल की, तो पहले ये दोनों बात करते हैं। डिफाइन नेशनल इनकम, गाइस मैंने वही लिखा है जो तुम्हारे मॉड्यूल के अंदर में लिखा हुआ है। देखो एक बात यहाँ पे लिखी हुई ना, national income, third point, national income accounting pioneered by Nobel Prize winning economist Simon Kuznets and Richard Stone is one such measure. Okay, and basically the main, मैं पूरा वर्ड बाय वर्ड रीड नहीं करूँगी, ब्रॉड लेवल पे तुमको समझा देती हूँ कि जब आप नेशनल इनकम अकाउंटिंग करते हो, वो भी एक स्टैंडर्ड को फॉलो करके अक्रॉस the economies, जैसे इंडिया का हो चाहे पाकिस्तान का, बांग्लादेश का, यूके का, सबका, then it becomes easy to measure, to quantify and compare the economic performance of various economies. So you would be coming across various data like India's GDP is growing at the rate of, will grow at the rate of 8%. Okay. Somebody else's GDP will grow at the rate of 1% or 2% or something. So you are able to do, एक वर्ड यहाँ पे आएगा, टेम्पोरल एंड स्पेशल कंपैरिजन, याद करना पड़ेगा तुमको, कोई चॉइस नहीं अपने पास में। तो क्या लिखा है, understanding and improving the performance of an economy is not possible without proper quantification of the values of the major macroeconomic variables. मतलब till the time you quantify these variables, okay, कि कितना जीडीपी है, कितना GNP and all that, we will not be able to, till the time you quantify, we will not be able to improve these variables. Point number one. Now point number two, Also in order to measure the performance, actually ये पॉइंट पहले आना चाहिए था, measure the performance of various economies. Okay, अब सपोज करो कि तुमको इंडिया और चाइना की इकोनॉमी को कंपेयर करना है, तो दो चीज़ों के बेसिस पे तुम कंपेयर कर सकते हो। नंबर वन, टेम्पोरल कंपैरिजन, मतलब क्या हो गया कि एक टाइम पे, सपोज दो टाइम पे, ऐसे बोल सकते हो तुम, दो टाइम पे, यानी कि नाइनटीन फिफ्टीज़ में क्या था और 2022 में क्या है, तुम ऐसे कंपैरिजन, ये जब तुम दो टाइम के बीच में कंपेयर करते हो ना तो उसको टेम्पोरल कंपैरिजन बोलते हैं। और स्पेशल का मतलब क्या हुआ, ज्योग्राफिकली जब तुम दो, यानी कि बेसिकली दो देशों का जब तुम कंपैरिजन करते हो, जो दो ज्योग्राफिकल एरियाज का जब तुम कंपैरिजन करते हो तो उसको स्पेशल कंपैरिजन बोलते हैं। तो basically measuring, suppose for example the national income और the GDP of India's economy and China's economy on 1950 और एट 1950, uh, year and, uh, you know kind of, और यहाँ पे 2022 2023 के अंदर में, तो ये कंपैरिजन करने के लिए नेशनल इनकम अकाउंटिंग करनी जरूरी होती है। Number 3, the last point which I want to make for this is that the methods and the techniques, the all the methods and the techniques that we use in, in terms of national income accounting, in terms of quantification, all the rules that we follow has been suggested by United Nations. And the person who have like pioneered, their names are Simon Kuznets and Richmond Stone. I think this is what is written in their, uh, the intro part basically. तो पहला वर्ड क्या याद करोगे? याद करो फटाफट। क्वांटिफिकेशन के लिए, मेजरिंग द con-, con-, uh, performance के लिए, इन दोनों का नाम याद कर लो। And national income is nothing but, देखो क्या लिखा हुआ है, sum total of factor incomes generated by the normal residents of a country in the form of wages, rent, interest, interest and profits in an accounting year. समझ गया क्या? इतना मुश्किल तो नहीं है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या था? क्वांटिफिकेशन के काम आता है, परफ-, अ, कंपैरिजन ऑफ परफॉर्मेंस के काम आता है, and it is nothing but the total of the factor incomes. I think we are sorted on this. Now जो, जो टॉपिक एक्चुअली मैं डिस्कस करना चाहती थी उनके मॉड्यूल से, वो ये वाला टॉपिक था, because ये तुम्हारे काम आने वाला है बहुत। So basically usefulness and significance of national income estimates, national income accounting. So क्या लिखा हुआ है? National income accounts provide the comprehensive conceptual accounting framework. वो वर्ड याद करो, it provides, तीन वर्ड मैंने देखे बहुत ज़्यादा कॉमन है इनके बुक के अंदर में। मैं तुमको ये बात मुझे आइडियली बोलनी नहीं चाहिए, वरना तुम पकड़ लोगे मैम ने भी याद कर लिया वो तीन वर्ड। करना पड़ेगा because वो वर्ड्स तुम अगर नहीं लिखोगे ना तो वो तुमको नंबर नहीं देंगे। Comprehensive conceptual okay and accounting framework. क्या बोला मैंने? Comprehensive conceptual and accounting framework. Okay, देखो ये वर्ड लिखा हुआ है फॉर एनालाइजिंग, ये वर्ड भी बहुत यूज किया हुआ है, for analysing and evaluating the short run performance of an economy. ये याद रखना कि कीन्स ने शॉर्ट रन परफॉर्मेंस को मेजर करने की बात करी थी, शॉर्ट रन परफॉर्मेंस के बारे में बात करी थी। तुमको पता उसने क्या बोला? लोगों ने बोला कि लॉन्ग रन के बारे में आप क्यों नहीं बात कर रहे, तो वो उसने मजाक में बोला, मजाक में, okay, that in the long run we all will be dead. Okay, so basically this national income accounting will help Helps us for a comprehensive conceptual and accounting framework for analysis and evaluation of the short run performance of an economy. ये तुम याद कर लेना। उसके बाद point number 2, the distribution pattern of national income determines the pattern of demand for goods and services. इसका क्या मतलब हुआ कि बेसिकली तुमको ये मैंने शुरू में तुमको बोला कि basically it is a monetary value of all the goods and services produced within an economy, correct है ना? तो when you, when you compute national income, basically you are able to understand that तुम्हारा जो नेशनल इनकम है, अज्यूम करो कि 100 करोड़ का है, उस 100 करोड़ में what are the categories, what is the pattern, यानी किस चीज़ की डिमांड, यानी कि मार्केट में तुम्हारे डिमांड की, फॉर एग्जांपल अगर तुम बोलोगे मैम नहीं समझ में आ रहा तो मैं ऐसे बोल सकती हूँ कि देखो समय के साथ में अगर तुम देखोगे तो ई कॉमर्स कंपनीज कोविड के बाद बहुत पॉपुलर हो गई, तो तुम्हारे जो पैटर्न है, ओके, तुम्हारा जो पैटर्न है, डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न जो नेशनल इनकम का, वो चेंज हो रहा है ना। प्री कोविड ई कॉमर्स था, इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन कोविड के बाद ई कॉमर्स का जो कंट्रीब्यूशन होगा नेशनल इनकम में वो रिलेटिवली ज़्यादा होगा। तो if you see the pattern of the distribution of the goods and services, it will help you to forecast for future कि भाई आने वाले, मान लो कि 100 करोड़ का है तो ये 100 करोड़ में which goods and services are developing a trend, यानी किस तरह से तुम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो between different businesses, between different like goods and services, like that. तो एक पॉइंट ये हो गया, 5 पॉइंट याद करोगे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। Number 3, till the time you quantify, till the time you quantify, how will you come to know what is the per capita income of every resident in an economy? For example, the per capita income of a resident in India is much lower than the per capita income of a resident in USA. And जब तक आप वो क्वांटिफाई नहीं करोगे, आप इकोनॉमिक वेलफेयर कैसे करोगे? याद करो, मैं 3 पॉइंट बोल चुकी हूँ। नंबर 1, मैंने बोला comprehensive conceptual accounting framework for evaluation and analysis, बहुत ज़्यादा यूज़ किया है पूरे के पूरे चैप्टर में, याद कर लोगे अच्छा रहेगा, कीवर्ड्स बोलते हैं इसको, ओके, और उसके आगे पीछे का नहीं याद आएगा चलेगा। देन पॉइंट नंबर 2 क्या था? Distribution pattern of goods and services. Number 3, economic welfare, okay. Number 4, फिर लिख, क्या लिखा हुआ है? Then estimates of national income show the composition and structure of the national income for temporal and spatial comparison. ये अंदर का तुम पढ़ोगे, मैं डिस्कस, मैं रीड नहीं मार रही, ओके। सो बेसिकली जब आप, जब आप बेसिकली, uh, जब आप you know kind of, uh, उसका कॉम्पोजिशन बेसिकली आप पढ़ोगे जब नेशनल इनकम को, देखो लिखा हुआ है ना, in terms of different sectors, तो जब आप डिफरेंट कौन से वो सेक्टर्स है जो कि मैंने अभी तुमको तुरंत एग्जाम्पल दिया, like e commerce sector is like picked up a boom post Covid actually, okay. तो आप कई तरह के कंपैरिजन कर सकते हैं कि कौन से, फॉर एग्जांपल अगर तुम अपने ग्रैंडफादर और उनके उनके फादर के ज़माने की बात करोगे ना, तो तुम्हारे नेशनल इनकम का मेजर कंपोनेंट आता था मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज से। तुम्हारे फादर के समय में, अ, शायद ज़्यादा जो नेशनल इनकम का मेजर जो कंपोनेंट था, not composition, major जो कंपोनेंट था वो शायद सर्विस इंडस्ट्री से आया और तुम्हारे ज़माने में ई कॉमर्स से आ रहा है। तो ये बात कैसे पता चलेगी? जब हम पूरे के पूरे एक साल का अकाउंट्स लेके तुम बैठोगे और जब तुम समय के साथ, यानी डिफरेंट ईयर्स, यानी कि 1980 में कितना था और 1980 में नेशनल इनकम का सेक्टर वाइज कॉम्पोजिशन क्या था, इंडिया का कैसा था, चाइना का कैसा था, तो ये कंपैरिजन करने के लिए it is important that we should be like, uh, doing the quantification of national income. So क्या लिखा? Composition and structure of national income, temporal, ये वर्ड्स याद करो, पूरा नहीं याद कर पाओगे, पॉसिबल नहीं है। Temporal and special comparison. Then on the basis of, जब आप कैलकुलेट करोगे, जब आप कैलकुलेट करोगे ना नेशनल इनकम, तो तुमको ये भी पता चलेगा कि उस नेशनल इनकम का कितना हिस्सा किस, कैसे बोलूं मैं तुमको, I don't, I don't feel like saying also, कि तुम्हारा वो कितना डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो रही है उसकी। यानी वो जो इंडिया में अगर अज्यूम करो कि 100 करोड़ लोग हैं, 130 करोड़ लोग हैं ना, तो 130 करोड़ लोगों के बीच में उन पैसों का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो रहा है, सो that कि जैसे, अ, तुम्हें पता होगा कि इंडिया ने 5 ईयर प्लान बनाया एंड ऑल, वो किस बेसिस पे बनाते हैं? जब तक आपको ये पता नहीं है, जब तक आपको वैल्यूज़ पता नहीं है, क्वांटिफाइड मैथमेटिकल वैल्यूज़ नहीं पता है, तब तक आप, आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो नेशनल इनकम तुमने बोला 100 करोड़ का है, लेकिन ये 100 करोड़ रिच के पास गया कि, अ, बिलो पॉवर्टी लाइन वाला किसके पास गया, तो तुमको पता चलेगा कि ओके ये जो मेजर पैसा है ये अबव पॉवर्टी लाइन वाले लोगों के पास में जा रहा है, तो सरकार को ये ज़रूरत है कि बिलो पॉवर्टी लाइन वालों के लिए कुछ करना चाहिए। एंड that is how ये ट्रांसफ़र पेमेंट्स डेवलप होते हैं और मनरेगा एंड ऑल प्रोग्राम सारे चालू होते हैं। I think you can relate what I am saying. Okay, then देखो लिखा हुआ है national income estimates throw light on income distribution and possible inequality distribution among different categories of income earners. शायद मैंने अभी जो बोला वो इसके बारे में बोला। ओके, तो ये, ये basically it, it is, they are very overla-, overlapping in terms of, अगर डिस्कशन करने को बैठेंगे ना तो they would be very overlapping. कितने पॉइंट्स है टोटल बताऊँ तुमको मैं? टोटल तुम्हारे पॉइंट्स है 9। एग्जाम में तुम्हारे 6 7 भी अगर तुमको याद आ गया तो you are sorted on that part. Now for international comparison, that's again very very understandable that in order to do that whether we are doing good in comparison to other countries or we need to improve more or we need to apply, uh, adopt some policies, we need to do some technological advancement, do something, what, are, what is supposed to be done, that is only possible if you quantify and compute the values of national income. Okay, then you can also calculate, एक चीज़ और भी होती है, कि मान लो कि, अ, 2020 में, अज्यूम करना 2020 में जो गुड्स एंड सर्विसेज था, मान लो कि 100 लीटर्स ऑफ मिल्क था, जो दिमाग में आ रहा है वो बोल रही हूँ, 100 लीटर्स ऑफ मिल्क था, 100 मीटर्स ऑफ क्लॉथ था, ओके, और उस समय जो प्राइसेस थी उसके हिसाब से 100 करोड़ की वैल्यू थी, ओके। अब 2022-23 में भी वैल्यू बढ़ गई, यानी कि नेशनल इनकम की वैल्यू 100 करोड़ से बढ़ के 120 करोड़ हो गई, लेकिन क्वांटिटी वही 100 लीटर्स ऑफ मिल्क एंड वही 100 मीटर्स ऑफ क्लॉथ है। तो एक्चुअली अगर देखा जाए तो क्या इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है क्या? नहीं, because quantity of goods and service change नहीं हुआ, वो नहीं बढ़ा, सिर्फ प्राइसेस बढ़ गए। यानी कि 120 करोड़, 120 करोड़ की वैल्यू को एट नेशनल इनकम के जो वैल्यू है उसको ग्रोथ नहीं माना जाएगा, it is because of inflation. तो आपको पता चलेगा कि मुझे इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए क्या पॉलिसीज सरकार को अडॉप्ट करनी चाहिए, सो that कि ग्रोथ रियल टर्म्स में हो, ना कि इन्फ्लेशनरी टर्म्स में। I hope you can relate what I am saying. So this were the guys 9 points. So अगर बोलोगे तो फिर से मैं रिपीट कर दूंगी, वरना मुझे पॉज करके तुम एक बार रिपीट कर लो, याद हो जाएगा तुम्हारे लिए। तो सबसे पहला क्या था? Comprehensive conceptual accounting framework, okay, and, uh, for evaluation and analysis of, uh, short term, uh, performance of the economy, number 1 था। नंबर 2 था, ये मुझे खुद ही मैं, uh, इतना याद नहीं रहेगा, बैठ के तुमको याद करना पड़ेगा, ऐसे थोड़ी याद होता है। Then distribution pattern क्या है सोशल इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए, इंटरनेशनल कंपैरिजन के लिए, इन्फ्लेशन एंड इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। So all this temporal and spatial comparison हो तो गया, 7-8 पॉइंट खत्म, this is done. So take a pause and just remember these keywords and just then only move ahead, then it will be sorted for you. Okay guys, इसके बाद जो टॉपिक आ रहा है जिसमें मुझे एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है और वो ये वाला है। देखो GDP, GNP, NDP, NNP, real GDP, net income at factor cost, disposable income, disposable personal income. और देखो मैंने तुमको बोला था 3 methods of measuring national income, product method, income method, expenditure method. So guys, I think that, uh, the lecture that we did today, uh, was already of around, uh, 2 hours. So I would want to like, uh, move on to the next lecture now, because approximately 2 hours are over, and I personally feel that the retention span of a student is not more than that in terms of the theory subject. Please revise with, uh, whatever we s-, discussed in the class, uh, because that will help you a lot. Okay, and as far as notes are concerned, जो मैंने लिखाया वो तो तुम ज़रूर लिखना, और जो ये शीट है ये तुम्हारी बुक के फॉर्मेट में तुम्हारे सामने आने ही वाली है, तुमको उसको चिंता नहीं करनी है। जो तुम्हें लिखा हुआ दिख रहा है ये वाला पार्ट वो तुमको सारा मिलेगा। एंड उसके अलावा भी कुछ रनिंग नोट्स अगर लिखोगे पॉज कर करके तो बहुत अच्छा रहेगा। Okay, thank you so much. I have tried my level best to explain you. अगर पूरा रिकैप करने को बोलोगे तो मैं तुमको ये बोलूँगी कि मैंने शुरुआत करी थी, अ, कि what is macro economic variable, from where did it start, classical thought के बारे में बात किया, कीन्स के बारे में बात किया, और उसके बाद, अ, कीन्स ने, क्लासिकल थॉट वालों ने क्या बोला, कीन्स ने क्या बोला, ये सारी बातें हम लोगों ने इंट्रोडक्शन में करी थी। और मैक्रो इकोनॉमी की शुरुआत कहाँ से आई, अ, after the great depression of 1929, ये सारी बातें करके मैंने ख़त्म किया था। I think it was a, uh, half an hour of discussion, uh, random, on random basis, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। उसके बाद I also started with the discussion of like circular flow of income से हमने शुरू किया, बिकॉज आगे जाके अगर तुमको देखो, मैं बार बार टू सेक्टर इकॉनमी के बारे में बात कर रही हूँ, जो अभी मैंने बात किया तुम्हारे सामने में कि भाई अगर आप पूरा का पूरा, अ, value of goods and services will be equal to the wages, उसमें तुमने पॉइंट भी देखा ना, it the national income is nothing but the total of the factor income, that is wage, rent, interest and profits, तुमने देखा, राइट। सो इफ अब तुम सोच के देखो कि अगर मैंने तुम्हें, अ, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के बारे में डिस्कस नहीं करी होती, मैं सीधा इसके अंदर में आ जाती, तो तुम कभी रिलेट नहीं कर पाते कि टू, टू, अ, सेक्टर इकॉनमी क्या है, थ-, थ्री सेक्टर क्या है और फोर सेक्टर क्या है। अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें वहाँ से ही आगे बढ़ रही हैं। तो I hope you will appreciate. Circular flow of income हमने पढ़ा, 2, 3 एंड 4 के बारे में, अ, डिस्कशन कर दिया हम लोगों ने। And then we gradually started national income क्या होता है, नेशनल प्रोडक्ट क्या होता है, then usefulness of the study of national income as per study module वो डिस्कस किया है। And now we are on GDP, GNP, NDP. So guys ये बहुत डिटेल में जाएगा। अनदर तुम्हारा कम से कम मुझे लगता है कि अच्छा खासा लेक्चर होगा, ये भी 2 घंटे का लेक्चर होगा, तो आई विल ट्राई कि दो ढाई घंटे में तुम्हारा अभी अब शुरू करेंगे ना जब, तो सम्स वगैरह सारे इसके अंदर में आ जाएंगे। Okay, so thank you so much. And if you feel कि मुझे और तुमको अगर और पढ़ने का मन कर रहा है तो ये लेक्चर यहाँ स्टॉप हो जाता है, तुम अगला वाला शुरू कर लो। Thank you.